Deep trouble.
कुछ तो है जो पकड़ में नहीं आ रहा है।
इस अखबार की वजह से पब्लिक का।
नंदू हॉस्पिटल के सामने खड़े होकर फूफू कर रहे
बीवी बीमार है, अंदर है।
क्या हुआ भाभी को?
वही औरतों वाली बीमारी।
तुम्हारी बीमारी। ये सिगरेट कितने की है?
खर्चा इतना दस रुपए की?
दस रुपए की। और जेब में कितनी पड़ी?
एक और है।
मरने के लिए तेरे पास पैसे हैं, लेकिन बीवी को मौत से बचाने के लिए पैसे नहीं है।
क्या बक रहा है?
ये देख, मौत लिखी है इस पे, मौत। और ये सैनिटरी पैड पे ज़िंदगी। <laughs> हंस मत। दो सिगरेट के पैसे से भाभी को ऐसी खतरनाक बीमारी जो महावरी के वक्त गंदा कपड़ा इस्तेमाल करने से हो सकती है, उससे बचा सकता है। और सिगरेट ना पीने से अपने आप को भी खतरनाक बीमारी से बचा सकता है। यानी कि मौत के पैसे से दो ज़िंदगी खरीद सकता है तू। एक अपनी और एक अपनी बीवी की। सोच अब हंस। हीरोगिरी, ये पीने में नहीं है, ये देने में।
फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं rustom film के बारे में। तो rustom film टीनू सुरेश देसाई द्वारा निर्देशित और विपुल के राहुल द्वारा लिखित 2016 की भारतीय हिंदी भाषा की क्राइम थ्रिलर फिल्म है। इस फिल्म को K F goods film Zee studios की R entertainment plan C studios द्वारा संयुक्त रूप से निर्मित किया गया है और इस फिल्म में Akshay Kumar, Rustom Pavri, ए नाभी अधिकारी, इलियाना डिक्रूज, अर्जन बाजवा और ईशा गुप्ता की मुख्य भूमिकाओं में हैं। यह फिल्म के एम नानावती बनाम महाराष्ट्र राज्य अदालत मामले पर आधारित है और एक नौसेना अधिकारी rustom की कहानी सुनाते हैं जो अपनी पत्नी सिंधिया के साथ एक खुशहाल रिश्ता साझा करते हैं। जल्द ही उसे एक करीबी दोस्त विक्रम के साथ उसके संबंध का पता चलता है और उस पर उसकी हत्या का आरोप लगाया जाता है। तो फ्रेंड्स, इस फिल्म को निर्देशित करने वाले हैं टीनू सुरेश देसाई और इस फिल्म की कहानी लिखी है विपुल के राहुल ने। तो फ्रेंड्स, यह मूवी आधारित है के एम नानावती पर। तो फ्रेंड्स, इस फिल्म को निर्मित करने वाले हैं अरुण भाटिया और नितिन केनी, आकाश चावला, वीरेंद्र अरोड़ा, प्रेम अरोड़ा, अर्जुन एन कपूर और इस फिल्म को अभिनीत किया है Akshay Kumar, Ileana D'Cruz, Isha Gupta, Arjan Bajwa, Pawan Malhotra, Kumud Mishra, Usha Usha Nadkarni और इस फिल्म का छायांकन किया है संतोष थुदिलियल ने।
और इस फ़िल्म को संपादित किया है श्री नारायण सिंह ने। और इस फ़िल्म में गाने के बोल हैं जीत गांगुली, आरको, राघव सच्चर, अंकित तिवारी के। बैकग्राउंड स्कोर की रचना की है सुरिंदर सोढ़ी ने। उत्पादन कंपनी है जी स्टूडियोज, क्रियार्ज इंटरटेनमेंट के ऑफ़ गुड्स फ़िल्म सी स्टूडियोज द्वारा। तो फ्रेंड्स, इस फ़िल्म को वितरित किया है Panorama studio, Zee studio international. तो फ्रेंड्स, इस फ़िल्म को रिलीज़ किया गया था 12 अगस्त 2016 को, देश भारत भाषा हिंदी। अगर हम इस फ़िल्म के बजट की बात करें तो इस फ़िल्म का कुल बजट था पचास पॉइंट अट्ठाईस करोड़ रुपए का। अगर इस फ़िल्म के बॉक्स ऑफ़िस कलेक्शन की बात की जाए तो इस फ़िल्म का कुल बॉक्स ऑफ़िस संग्रह था 216.35 करोड़। 50 करोड़ यूएस 6.3 मिलियन के बजट पर बनी फ़िल्म ने फरवरी 2016 में मुख्य फोटोग्राफी शुरू की और भारत में 12 अगस्त 2016 को नाटकीय रूप से रिलीज़ हुई थी। rustom को आमतौर पर फ़िल्म के अभिनय और लेखन के समीक्षकों से सकारात्मक समीक्षाएँ मिली हैं। ये दुनिया भर में बॉक्स ऑफ़िस पर 210 करोड़ यूएस 26 मिलियन से अधिक की कमाई करने वाली बॉक्स ऑफ़िस की सफलता बन गई है और ज़्यादा सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली भारतीय फ़िल्मों में से एक थी। इसे चौंसठवें राष्ट्रीय फिल्म फेयर पुरस्कार में Akshay Kumar को नाम मात्र का किरदार निभाने के लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का राष्ट्रीय फिल्म फेयर पुरस्कार दिया गया है। तो फ्रेंड्स, बिना देरी किए हुए इस फ़िल्म की कहानी को लेकर हम चलते हैं। तो अधिकारी रुस्तम पावरी ने उन्नीस सौ उनसठ में सिंधिया पावरी से खुशी खुशी शादी कर ली। उनकी शादी तब टूट जाती है जब उसे पता चलता है कि उसका दोस्त विक्रम मखीजा के साथ अफेयर चल रहा है। अपने जहाज़ की तैनाती से जल्दी लौटने के बाद रुस्तम को सिंधिया की अलमारी में विक्रम के प्रेम पत्र मिलते हैं। वो उसे खोजने की कोशिश में रुस्तम दोनों को साथ देख लेता है और वो घर लौट आता है और सिंधिया के लौटने का इंतज़ार करता है और फिर प्रेम पत्रों के साथ उसका सामना करता है, लेकिन सिंधिया के समझाने से पहले ही वो वहाँ से चला जाता है। इसके बाद रुस्तम नौसेना के जहाज़ के शस्त्रागार से खुद के लिए एक पिस्तौल लेता है और रक्षा मुख्यालय नई दिल्ली में रक्षा सचिव के जी बख्शी को एक ट्रंक कॉल करता है। बाद में वो विक्रम को पहले उसके कार्यालय में और फिर उसके घर पर खोजता है। रुस्तम के विक्रम के बेडरूम में प्रवेश करने के बाद नौकर तीन गोलियाँ की आवाज़ सुनता है और कमरे में भागता है, ये देखने के लिए कि विक्रम की छाती पर तीन गोलियाँ लगी हैं और रुस्तम हाथ में पिस्तौल लेकर चला आ रहा है। रुस्तम तुरंत पुलिस के सामने आत्मसमर्पण कर देता है और वरिष्ठ निरीक्षक विसेंट लोम्बो जाँच शुरू करते हैं। विक्रम की बहन प्रीति मखीजा सरकारी वकील लक्ष्मण खंगानी से रुस्तम को कड़ी से कड़ी सजा दिलाने के लिए मिलती हैं। रुस्तम किसी भी मदद लेने के लिए इनकार कर देता है और अपने दम पर केस लड़ने का फैसला करता है और पुलिस हिरासत को तहरीर देता है कि रुस्तम के वरिष्ठ नौसेना अधिकारी रियर एडमिरल प्रशांत कामत दो गुंडों को दस्तावेजों के एक सेट की खोज के लिए उसके घर भेजते हैं, लेकिन वे कुछ भी खोजने में विफल रहते हैं। डरी हुई सिंधिया रुस्तम को सूचित करने के लिए जेल जाती है, जो अंत में सिंधिया से मिलता है और उसकी कहानी सुनाता है कि कैसे वो अकेली और परेशान थी जब रुस्तम कई महीनों के लिए लंदन चला गया था। प्रीति की मिली भगत से विक्रम ने सिंधिया के अकेलेपन का फ़ायदा उठाया और वो उसके प्यार में पड़ गई। हालाँकि विक्रम की हत्या के दिन सिंधिया ने अपनी शादी की खातिर पहले ही उसे संबंध तोड़ लिया था। रुस्तम के निर्देश पर सिंधिया कामत को आवश्यक दस्तावेजों के बदले में पाँच करोड़ रुपए के लिए ब्लैकमेल करती थी। अदालत की सुनवाई में रुस्तम अप्रत्याशित रूप से न्यायाधीश पटेल के सामने दोषी नहीं होने का अनुरोध करता है, जिसके परिणामस्वरूप नौ सदस्यीय जूरी परीक्षण होता है, जिसमें मुकदमे की समाप्ति पर रुस्तम को जूरी द्वारा दोषी नहीं पाया गया है, क्योंकि उसने आत्मरक्षा में विक्रम को गोली मार दी थी। इस बीच यह पता चला है कि लोबो दिल्ली में था और वो रुस्तम द्वारा किए गए ट्रंक कॉल की रिकॉर्डिंग प्राप्त करने के लिए बख्शी से मिला था। बम्बई में वापस आने पर ट्रैक कॉल बजती है और जिससे लगभग सभी को यकीन हो जाता है कि रुस्तम दोषी नहीं है और वो उनकी राय तय करने के लिए जूरी के लिए अदालती कार्रवाई समाप्त हो जाती है। फैसले के दिन पूर्व संध्या पर रुस्तम ने लोबो को सच बताया और वो उन्नीस सौ अट्ठावन में लंदन में एक विमान वाहक पोत का निरीक्षण करने के लिए कई महीनों तक तैनात रहा, जिससे नौसेना खरीदना चाहती थी। लेकिन निरीक्षण पर रुस्तम ने पाया कि वो वाहक की पतवार जंग खा गई थी और वाहक को भारत में स्थानांतरित करने से पहले इसकी मरम्मत और संशोधित करना आवश्यक होगा। विक्रम भारत द्वारा खरीदे जाने वाले विमान वाहक पोत के लिए पैरवी कर रहा था और उसने कामत के साथ उसे यह कहने के लिए रिश्वत देने का प्रयास किया कि वो वाहक समुद्र में चलने योग्य है। जब रुस्तम ने लंदन में बख्शी को सूचित करने का प्रयास किया तो बख्शी ने उसे रिश्वत देने और वाहक को भारत लाने का भी प्रयास किया था। विक्रम ने उसे मारने की कोशिश की और रुस्तम ने गुस्से में उसे थप्पड़ मार दिया। यह मानते हुए कि उसने अपनी वर्दी की ताकत दिखाई है। विक्रम ने रुस्तम को अपनी पैसों की ताकत दिखाने और उससे बदला लेने के लिए सिंधिया को डेट किया था, लेकिन वास्तव में उसे कभी पसंद नहीं आया। रुस्तम विक्रम के प्रतिशोध के क्रोधित होकर नौसैनिक जहाज़ के शस्त्रागार से एक पिस्तौल ले गया। फिर बख्शी को यह कहते हुए बुलाया कि वह विक्रम को बख्शने वाला नहीं है और उसके पास नौसेना के लिए वाहक की अयोग्यता को उजागर करने वाले कागजात हैं। रुस्तम फिर विक्रम के घर गया और उसे गोली मार दी। इसके बाद बख्शी ने कामत को दस्तावेज़ लाने के लिए भेज दिया, जो रुस्तम ने कहा कि उसके पास है और लोबो द्वारा ट्रंक कॉल की रिकॉर्डिंग के कहने पर उसे अपने भ्रष्टाचार को छिपाने के लिए आधी रिकॉर्डिंग दे दी है। रुस्तम का कहना है कि उन्होंने विमान वाहक पोत के बारे में कुछ भी नहीं बताया ताकि नौसेना की छवि खराब ना हो सके। रुस्तम तब खुलासा करता है कि वास्तव में उसके पास वाहक के क्षेत्रग्रस्त होने के प्रमाण से संबंधित कोई दस्तावेज़ नहीं थे। अगले दिन न्यायाधीश और जूरी द्वारा रुस्तम को निर्दोष घोषित किया जाता है। रुस्तम और सिंधिया सिर ऊँचा करके कोर्ट से बाहर निकलते हैं और टेप आधा करने के लिए रुस्तम को बख्शी उच्च स्तर पर सौदे में शामिल से मिले बख्शी के सभी कमीशन के पैसे मिलने के बाद फ़िल्म रुस्तम और सिंधिया दंपति के साथ छुट्टी पर समाप्त होती है। रुस्तम को खरीद का परीक्षण स्थानीय समाचार पत्र में पढ़ने के बाद पता चलता है कि वो वाहक भारत में एक मज़बूत स्थिति में आ रहा है, जैसा कि उसने चाहा था। तो फ्रेंड्स, आइए जानते हैं कि इस फ़िल्म में किसने कौन सा रोल निभाया है तो उनके बारे में। तो कमांडर रुस्तम रूसी पावरी के रूप में अक्षय कुमार जी हैं और सिंधिया पावरी रुस्तम की पत्नी के रूप में इलियाना डिक्रूज हैं और विक्रम मखीजा के रूप में अर्जन बाजवा हैं और ईशा गुप्ता हैं और पवन मल्होत्रा वरिष्ठ निरीक्षक विसेंट लोम्बो के रूप में हैं। उषा नाथकर्णी जमुना बाई के रूप में रुस्तम की नौकरानी हैं। लोक अभियोजक लक्ष्मण खगनी प्रीति के वकील के रूप में हैं। कुमुद मिश्रा एरिक बिलमोरिया के रूप में हैं और जज पटेल के रूप में अनंग देसाई हैं। Parmeet Sethi air admiral Prashant Kamat flag के रूप में हैं और कैप्टन सीपी चेरियन के रूप में इंद्रनील भट्टाचार्य हैं। कमलजीत सिंह हैं, हेड कांस्टेबल तुकाराम यादव के रूप में ब्रजेंद्र काला हैं, लेफ्टिनेंट के रूप में गिरीश सहदेव हैं, सेनापति कमल पुजारी के रूप में और सब इंस्पेक्टर उमाकांत पाटिल के रूप में अभय कुलकर्णी हैं और वरुण वर्मा के रूप में हैं। सममानिका सिंह रोजी कास्ट के रूप में विक्रम के कार्यालय, दीपक घीवाला भाना भाई वारली के रूप में विक्रम के घर की मदद की है और चंदू के रूप में इश्तियाक खान हैं, झगड्डू के रूप में नमन जैन हैं, सुभाष चक्रवर्ती एक होटल वेटर रंजीत दास के रूप में हैं, विपुल के राहुल कप्तान के रूप में हैं, सुरेश सिप्पी मुख्य साहब के रूप में हैं, दामोदर के रूप में राजेश एस खत्री हैं और समीर शाह हैं, हरीश खत्री हैं, होमी वाडिया एडवोकेट होरराब खंडवाला के रूप में हैं, जमशेद जी जीजा भाई के रूप में मोहित सत्यानंद हैं और टिकट ब्लैकमेलर के रूप में रंजन राज हैं, रमाकांत वर्मा इन ईस्ट इंडिया जूरी के रूप में हैं। तो rustom प्रोडक्शन को अप्रैल 2016 में केंट के रोमांटिक मोटाज के लिए फिल्माया गया था, जहां rustom Akshay Kumar और Scindia Ileana D Cruz Aylesford Cadbury Maidstone Leeds Castle Dover front और साउथ में द चेकर्स इन सब सहित इंग्लैंड का दौरा करते हैं। फोरलैंड लाइट हाउस ऐतिहासिक डॉकयार्ड चैथम में नौसैनिक बंदरगाह और जहाज के भी दृश्य हैं। कुमार और ट्विंकल खन्ना को एक नौसेना अधिकारी की भूमिका निभाने के लिए कुमार द्वारा पहनी गई पोशाक की नीलामी के लिए कानूनी नोटिस भेजा गया था। उस पर सशस्त्र बलों की भावनाओं के साथ खिलवाड़ करने का आरोप लगाया गया था। फ्रेंड्स, आइए जानते हैं इस फिल्म के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में। तो भारत में इसका बॉक्स ऑफिस कलेक्शन इस फिल्म ने को 12 अगस्त 2016 का पूरे भारत में 217 स्क्रीनों पर मोहनजोदड़ो के साथ रिलीज हुई थी। rustom ने पहले दिन लगभग 14.11 करोड़ की कमाई की। तो फिल्म ने दूसरी शुरुआती सप्ताह में 50 करोड़ और भारत में अपने पहले सप्ताह में 90.9 करोड़ की कमाई की थी। अगर अंतर्राष्ट्रीय प्रदर्शन की बात करें तो फिल्म ने अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी अच्छा प्रदर्शन किया है। अपनी शुरुआती सप्ताह में लगभग तीन मिलियन की कमाई की थी। तो इस फिल्म का स्कोर सुरिंदर सोढ़ी द्वारा रचित है। rustom में दिखाए गए सभी गीतों को मनोज मुंतशिर द्वारा लिखे गए गीतों के साथ आरको, राघव सच्चर, अंकित तिवारी और जीत गांगुली द्वारा संगीतबद्ध किया गया था। फिल्म के साउंड ट्रैक एल्बम का पहला गाना तेरे संग यारा आतिफ असलम द्वारा गाया गया था और आरको द्वारा रचित है, जिसे 6 जुलाई 2016 को जारी किया गया था। और इस फिल्म का दूसरा साउंड ट्रैक rustom वही शीर्षक से 13 जुलाई को जारी किया गया था, जिसे 2016 में सभी गीत मनोज मुंतशिर द्वारा लिखे गए और पूर्ण संगीत एल्बम 14 जुलाई 2016 को जारी किया गया था, जिसे 29 अक्टूबर 2019 को जी म्यूजिक कंपनी के आधिकारिक यूट्यूब चैनल पर अरिजीत सिंह के गायन के साथ ढल जॉन में गीत का एक नया संस्करण भी जारी किया गया था, जिसे सभी गीत मनोज मुंतशिर द्वारा लिखे गए थे। rustom फिल्म में कुल 11 गाने हैं जो इस प्रकार हैं। नंबर एक, तेरे संग यारा, इसको गाया है आतिफ असलम ने। नंबर दो, rustom वाही, इसको गाया है सुकृति कक्कर ने। नंबर तीन, ताई है, इसको गाया अंकित तिवारी जी ने। नंबर चार, देखा है हजारों दफ़ा, इसको गाया है अरिजीत सिंह और पलक मुच्छल जी ने। नंबर पाँच, ढल जौन में, इसको गाया है जुबिन नौटियाल ने। नंबर छः, जब तुम होते हो, इसको गाया श्रेयस घोषाल ने और अंकित तिवारी जी ने। नंबर सात, rustom वही थी, इसको गाया है राघव सच्चर ने। नंबर आठ, rustom वाही मराठी, इसको जसराज जोशी जी ने गाया है। नंबर नौ, rustom वाही, इसको गाया है जसराज जोशी जी ने। नंबर दस, तेरे बिना या, इसको गाया है जसराज जी ने। नंबर ग्यारह ढल जौन में इसको गाया है अरिजीत सिंह और कांक्षा शर्मा ने। rustom film में अक्षय कुमार जी के द्वारा निभाया गया रोल नौसेना अधिकारी का बहुत ही अच्छा रहा और उस रोल को देखकर दर्शकों को काफ़ी अच्छाई महसूस हुई और दर्शकों ने काफ़ी उनकी सराहना भी की है। तो आइए जानते हैं अक्षय कुमार जी के बारे में। तो इनका जन्म 9 सितंबर उन्नीस सौ सड़सठ को पेशेवर रूप से अक्षय कुमार के रूप में जाने जाते थे। वह एक भारतीय मूल के कनाडाई अभिनेता और फिल्म निर्माता हैं जो भारत में काम करते हैं और हिंदी सिनेमा में अभिनय के 30 से अधिक वर्षों में अक्षय कुमार ने 100 से अधिक फिल्मों में अभिनय किया है और वो कई पुरस्कार जीत चुके हैं, जिनमें से दो राष्ट्रीय फिल्म फेयर पुरस्कार और दो फिल्म फेयर पुरस्कार शामिल हैं। उन्हें भारत सरकार से भारत का चौथा सर्वोच्च नागरिक सम्मान पद्मश्री प्राप्त हुआ है, जिसे 2009 में अक्षय कुमार भारतीय सिनेमा के सबसे सफल अभिनेताओं में से एक हैं। फोर्ब्स ने 2015 और 2020 तक अक्षय कुमार को दुनिया से सबसे ज़्यादा कमाई करने वाले हस्तियों और सबसे ज़्यादा कमाई करने वाले अभिनेताओं की सूची में शामिल किया गया है, जिन्हें 2019 और 2020 के बीच वो दोनों सूचियों में एकमात्र भारतीय थे। इनका जन्म राजीव हरिओम भाटिया जी का जन्म 9 सितंबर उन्नीस सौ सड़सठ को अमृतसर, पंजाब, भारत में हुआ था। इनकी राष्ट्रीयता 2011 तक भारतीय छोड़ दिया, उसके बाद कनाडा के थे। इन्होंने alma mater Guru Nanak Khalsa college of arts science and commerce. इनका व्यवसाय अभिनेता और फिल्म निर्माता और टेलीविज़न व्यक्तित्व हैं। इन्होंने अपने करियर की शुरुआत उन्नीस सौ इक्यानवे से वर्तमान तक। इनकी पत्नी है ट्विंकल खन्ना। अक्षय कुमार ने उन्नीस सौ इक्यानवे में सौगंध के साथ अपना करियर शुरू किया और एक साल बाद एक्शन थ्रिलर खिलाड़ी के साथ उन्हें पहली व्यावसायिक सफलता मिली। फिल्म ने उन्हें 1990 के दशक में एक एक्शन स्टार के रूप में स्थापित किया और मोहरा उन्नीस सौ चौरानबे और जानवर उन्नीस सौ निन्यानवे में जैसी एक्शन फिल्मों के अलावा खिलाड़ी फिल्म श्रृंखला में कई फिल्मों का नेतृत्व किया था। हालांकि ये दिल्लगी उन्नीस सौ चौरानवे में रोमांस के साथ उनके शुरुआती प्रयास को सकारात्मक रूप से प्राप्त किया गया था। ये अगले दशक में था कि अक्षय कुमार ने अपनी भूमिकाओं की सीमा का विस्तार किया है। उन्होंने रोमांटिक फिल्में धड़कन 2000, अंदाज 2003, नमस्ते लंदन के लिए पहचान हासिल की, जिसे 2007 और जबकि उनके करियर में व्यावसायिक रूप से उतार चढ़ाव आया था। उनकी मुख्य धारा की सफलता 2007 में लगातार चार बॉक्स ऑफिस हिट फिल्मों के साथ बढ़ी। ये 2009 और 2011 के बीच गिरावट की एक छोटी अवधि तक लगातार थे, जिसके बाद उन्होंने राउडी राठौर 2012 और हॉलीडे 2014 सहित कई फिल्मों के साथ अपनी स्थितियों को मजबूत किया था। इसके अलावा इस समय के आसपास उनकी कई फिल्मों की आलोचनात्मक प्रतिक्रियाओं में सुधार हुआ है, जिसे स्पेशल छब्बीस दो बेबी 2015 और एयरलिफ्ट 2016 में उनके काम को सराहा गया है और उन्होंने क्राइम थ्रिलर rustom 2016 के लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का राष्ट्रीय फिल्मफेयर पुरस्कार जीता। उन्होंने अपनी स्वयं निर्मित सामाजिक फिल्मों टॉयलेट एक प्रेम कथा के लिए और नोटिस अर्जित किया था, जिसे 2017 और पैडमैन 2018 के साथ युद्ध फिल्म केसरी 2019 और 2019 में mission Mangal housefull four good news और 2021 की एक्शन फिल्म सूर्यवंशी के साथ बॉक्स ऑफिस पर रिकॉर्ड बनाए थे। अक्षय कुमार ने अभिनय के अलावा एक रंट अभिनेता के रूप में भी काम किया है, जिसे 2008 में उन्होंने फियर फैक्टर खतरों के खिलाड़ी की मेजबानी की शुरुआत की और चार सत्रों की मेजबानी की। उन्होंने 2014 में TV reality show dare to dance भी लॉन्च किया और उनके ऑफ स्क्रीन काम में विश्व कबड्डी लीग में टीम खुलासा वॉरियर्स का स्वामित्व हासिल है। अभिनेता ने देश में महिला सुरक्षा के लिए मार्शल आर्ट प्रशिक्षण स्कूल भी स्थापित किए थे। 2011 में कनाडाई संघीय चुनाव के दौरान या बाद में कंजर्वेटिव सरकार ने अक्षय कुमार को कनाडा की नागरिकता प्रदान की और एक अल्पज्ञात कानून को लागू करके जिसने कनाडा के अप्रवासियों के लिए एक सामान्य निवास आवश्यकता को दरकिनार करने की अनुमति दी। कंजर्वेटिव पार्टी में एक पूर्व मंत्री टोनी क्लेमेंट के अनुसार कुमार द्वारा कनाडा के भारतीय संबंधों को आगे बढ़ाने के लिए उपयोग करने के लिए स्टार पावर और कनाडा के व्यापार संबंधों के लिए वाणिज्य संबंधों की पेशकश के बदले में नागरिकता प्रदान की गई थी। फिल्म क्षेत्र पर्यटन क्षेत्र में rustom film को डायरेक्ट किया है टीनू सुरेश देसाई जी ने। तो टीनू सुरेश देसाई जी एक भारतीय फिल्म निर्देशक हैं, जिन्होंने 2016 की हॉरर फिल्म 1920 में लंदन से बॉलीवुड में अपनी शुरुआत की, जिसमें से उन्होंने समरन जोशी और मीरा चोपड़ा ने अभिनय किया था, जो 2016 के लिए उनकी अगली रिलीज थी। अक्षय कुमार स्टार rustom कथित तौर पर के एम नानावती बनाम महाराष्ट्र राज्य के उन्नीस सौ उनसठ के अदालती मामले पर आधारित है। इस फिल्म में इलियाना डिक्रूज, अर्जन बाजवा और Isha Gupta भी प्रमुख भूमिकाओं में हैं। टीनू देसाई जी का जन्म भारत में हुआ था। इनकी राष्ट्रीयता भारतीय है। इनका व्यवसाय फिल्म निर्देशक हैं। rustom film में इलियाना डिक्रूज ने अपने रोल को बखूबी प्ले किया, जो कि अक्षय कुमार की पत्नी के रूप में प्ले किया था। उनके द्वारा निभाया गया रोल दर्शकों को काफ़ी पसंद आया था। तो इलियाना डिक्रूज का जन्म 1 नवंबर उन्नीस सौ सत्तासी को हुआ था, जो एक भारतीय मूल की पुर्तगाली अभिनेत्री और मॉडल हैं, जो मुख्य रूप से तेलुगु और तमिल और हिंदी भाषाओं की फिल्मों में दिखाई देती हैं। डिक्रूज का जन्म मुंबई में हुआ था और उन्होंने अपने अधिकांश बचपन गोवा में बिताया। डिक्रूज ने दो हज़ार छः में तेलुगु भाषा की फिल्म देवदासु के साथ अपनी शुरुआत की, जो एक व्यावसायिक सफलता थी। उन्होंने फिल्म फेयर अवार्ड साउथ और फिल्म फेयर अवार्ड सहित कई पुरस्कार शामिल हैं। इनका व्यवसाय अभिनेत्री हैं। इन्होंने अपने करियर की शुरुआत 2006 से की, जो पोकिरी 2006, राखी 2006, मुन्ना 2007 और जलसा 2008, किक 2009 और जुलाली 2012 सहित कई सफल फिल्मों के साथ डी क्रूज ने तेलुगु सिनेमा में एक अग्रणी अभिनेत्री के रूप में खुद को स्थापित किया है। उन्होंने केडी 2006 के साथ तमिल सिनेमा में अपनी शुरुआत की और व्यावसायिक रूप से सफल शंकर की ननाबन 2012 में अभिनय किया। डी क्रूज ने 2012 में अनुराग बसु की कॉमेडी ड्रामा बर्फी के साथ हिंदी सिनेमा में विस्तार किया, जिसके लिए उन्होंने सर्वश्रेष्ठ महिला पदार्पण के लिए फिल्मफेयर पुरस्कार जीता और मैं तेरा हीरो 2004, रुस्तम 2016 और रेड 2018 में प्रमुख महिला की भूमिका निभाई थी। तो आइए जानते हैं इलियाना डिक्रूज के जीवन परिचय के बारे में। तो डिक्रूज का जन्म 1 नवंबर उन्नीस सौ सत्तासी को महिम मुंबई में एक कैथोलिक पिता और मुस्लिम मां के यहाँ हुआ था। जब वो 10 साल की थी तब उनका परिवार पारा गोवा चला गया था। उनका पहला पोर्टफोलियो जनवरी 2003 में बनाया गया था, जिसे डिक्रूज ने इसे आपदा कहा और इसके बाद फोटोशूट और रैप शो के अगले वर्ष एक दूसरे पोर्टफोलियो का नेतृत्व किया था, जिसमें इलेक्ट्रिकस, इमामी ट्रैक और फेयर एंड लवली से उसके विज्ञापन उतरे। उत्तरार्ध विशेष रूप से जिसे राकेश रोशन द्वारा निर्देशित किया गया था, उसे एक्सपोजर दिया गया और फीचर फिल्मों में अभिनय के लिए कई प्रस्ताव लिए थे, जिसे डिक्रूज ने 2014 में पुर्तगाली राष्ट्रीयता हासिल कर ली थी और वह वर्ब के साथ एक साक्षात्कार में उसने कहा कि पुर्तगाल उसके वंश का एक हिस्सा था। वो ऑस्ट्रेलियाई फोटोग्राफर एंड्रयू नीबोन के साथ रिश्ते में थी। ये अफवाह थी कि वह पहले ही शादी कर चुके थे, जिसे 28 अगस्त 2019 को भारतीय मीडिया ने इस खबर को प्रसारित किया कि युगल का संबंध टूट गया है। इन्होंने 2005 में डिक्रूज को निर्देशक तेजा द्वारा ऑडियंस के लिए बुलाया गया था, लेकिन परियोजना रद्द कर दी गई थी। उन्होंने वाई बी एस चौधरी द्वारा निर्देशित तेलुगु भाषा की रोमांस फिल्म देवासु से 2006 में पिक्चर फिल्म की शुरुआत की, जिस फिल्म का काम शुरू करने से पहले उन्होंने अरुणा बिच्छू के साथ अभिनय की कक्षाएं ली। वो याद करती हैं कि फिल्मांकन के दौरान उन्होंने दबाव महसूस किया, लगभग रोई और आगे नहीं जाना चाहती, लेकिन उनकी मां द्वारा उन्हें प्रोत्साहित करने के बाद आगे बढ़ी। उन्हें जीवन भर का व्याख्यान सुबह तीन बजे दिया।
इडली की एक समीक्षा में कहा गया है कि उसने छेनी हुई विशेषताएँ हुई और मरने के लिए एक आंकड़ा है। वर्ष की पहली व्यावसायिक रूप से सफल तेलुगु फ़िल्म बन गई थी। अंततः लगभग 140 मिलियन की कमाई की, जबकि डी क्रूज ने सर्वश्रेष्ठ महिला नवोदित के लिए फिल्म फेयर पुरस्कार अर्जित किया था। वो अगली बार गैंगस्टर फ़िल्म पोकरी में दिखाई दी थी, जिसमें उसने एक रेबिक्स शिक्षक की भूमिका निभाई थी, जिसे एक भ्रष्ट पुलिस अधिकारी द्वारा परेशान किया जाता है। फ़िल्म एक उच्च स्तरीय सफलता थी, जो उस समय सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली तेलुगु फ़िल्म के रूप में उभरी थी। उन्होंने केडी 2006 में तमिल भाषा की फ़िल्म की शुरुआत की। हालाँकि फ़िल्म ने बॉक्स ऑफ़िस पर इतना अच्छा प्रदर्शन नहीं किया। डी क्रूज उन्हें दी जाने वाली सभी फ़िल्मों को स्वीकार करने में बहुत व्यस्त रही। उनकी तेलुगु फ़िल्म खतरनाक 2006 जिसमें से उन्होंने रवि तेजा के साथ अभिनय किया और अपेक्षा की अनुरूप प्रदर्शन नहीं किया, जिसका श्रेय उनके ग्लैमरस रूप से दिया गया था, जो दर्शकों को पसंद नहीं आ रहा है। राखी 2006 और मुन्ना जैसी उनकी रिलीज़ के बाद उन्होंने अपने कैरियर में एक सफलता का अनुभव किया। 2007 में आलोचनात्मक और आर्थिक रूप से सफल साबित हुई थी। तेलुगु सिनेमा में सफलता और स्थापना। इन्होंने 2007 से 2011 तक डी क्रूज 2007 की फ़िल्म आटा में दिखाई दी थी, जिसे एक विरोधी प्रदर्शन का नेतृत्व करते हुए और अपने अपराधों के लिए सजा की मांग करते हुए गृह मंत्री के कुटिल बेटे, जिसके द्वारा उसे निशाना बनाया जा रहा था, उसे भगाने वाली एक कॉलेज छात्रा सत्या के रूप में उसके प्रदर्शन के लिए उसे अनुकूल समीक्षाएँ मिली हैं, जिसे 2008 में उन्होंने त्रिविक्रम श्रीनिवास द्वारा निर्देशित एक्शन फ़िल्म जलसा में महिला प्रधान की भूमिका निभाई। डी क्रूज को मोटे तौर पर सकारात्मक टिप्पणी मिली, जिसमें आलोचकों ने कहा कि वह सुंदर, बेहद शांत और पूरी फ़िल्म में हर बिट ठाठ और तेजस्वी दिख रही थी। जलसा के लिए पाँच पुरस्कारों में से एक हैं और साउथ स्कोप स्टाइल अवार्ड्स, जिसके अलावा छप्पनवें फिल्मफेयर अवार्ड साउथ में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री के लिए फिल्मफेयर पुरस्कार के लिए नामांकित प्राप्त किया था। उन्होंने 2009 में उनकी पहली रिलीज़, जिसका शीर्षक किक था, को भी बॉक्स ऑफ़िस पर सफल घोषित किया गया था। उस वर्ष सबसे अधिक कमाई करने वाली फ़िल्मों में से एक बन गई थी। उस वर्ष बाद उन्होंने रेचिपो और वाई बी एस चौधरी की सलीम फ़िल्मों में अभिनय किया था। दोनों ने बॉक्स ऑफ़िस पर खराब प्रदर्शन किया। डी क्रूज की 2011 में दो रिलीज़ हुई। उस वर्ष उनकी पहली फ़िल्म शक्ति थी, जिसमें उन्होंने मुख्य महिला की भूमिका निभाई थी। उन्होंने फ़िल्म के प्रचार के हिस्से के रूप में जूनियर एनटीआर के साथ इस फ़िल्म के ऑडियो रिलीज़ समारोह के लिए एक मंच प्रदर्शन किया था। सामाजिक फंतासी फ़िल्म 250 अरब में बनी अब तक की सबसे महँगी तेलुगु फ़िल्म है। उनकी अगली रिलीज़ नेनू ना राक्षसी थी, जिसने पुरी जगन्नाथ के साथ उनके दूसरे सहयोग को चिन्हित किया था। हालाँकि फ़िल्म असफल रही, लेकिन समीक्षकों द्वारा उनके प्रदर्शन को सकारात्मक रूप से सराहा गया। एक इंटेलिजेंस समीक्षक ने उन्हें फ़िल्म में सुखद आश्चर्य के रूप में वर्णित किया है, क्योंकि वो रोई और मुस्कुराई गम दिखी थी, सहानुभूति को पकड़ा और ऐसे चेहरे बनाए जो दृश्यों के लिए उपयुक्त थे। जबकि सिनेमाई घरों में समीक्षकों से कहा कि फ़िल्म में एक उज्जवल स्थान था। इलियाना वो आश्चर्यजनक दिखती हैं और नायक के लिए एक निपुण वरिष्ठ की तरह भी हैं। वो अपनी हाल की असफलताओं के बावजूद डी क्रूज दक्षिण भारत में सबसे अधिक वेतन पाने वाली अभिनेत्रियों में से एक बन गई थी। बॉलीवुड की शुरुआत और सफलता 2012 से 2017 तक इन्होंने 2012 की शुरुआत में इन्होंने एस शंकर द्वारा निर्देशित तमिल फ़िल्म नानबन में अभिनय किया था, जो 2009 की हिंदी फ़िल्म थ्री इडियट्स की रीमेक थी। फ़िल्म ने प्रदर्शन की प्रशंसा करते हुए आलोचकों से उच्च सकारात्मक समीक्षाएँ प्राप्त की हैं और ये अपने पहले सप्ताह में बॉक्स ऑफ़िस पर 400 मिलियन यूएस 5.0 मिलियन की कमाई के साथ एक बड़ी वित्तीय सफलता बन गई थी। उनकी अगली रिलीज़ अगली एक्शन कॉमेडी जुलाई थी, जिसे त्रिविक्रम श्रीनिवासन ने लिखा और निर्देशित किया था। डी क्रूज को अल्लू अर्जुन से सकारात्मक रूप से मधु के रूप में चित्रित किया गया था। फ़िल्म सकारात्मक समीक्षा के साथ खुली और 2012 में तीसरी बार सबसे बड़ी हिट और तेलुगु में सबसे बड़ी हिट बन गई थी। उसके बाद उन्होंने पुरी जगन्नाथ की कॉमेडी देवुडु चेसिना मानुसुलु में अभिनय किया। इस फ़िल्म में उन्होंने एक टैक्सी ड्राइवर की भूमिका निभाई थी, जो फ़िल्म को मिश्रित समीक्षाएँ मिली और अंत में बॉक्स ऑफ़िस पर इसका प्रदर्शन कम रहा था। डी क्रूज ने अनुराग बसु की बर्फ़ी के साथ अपना हिंदी डेब्यू किया। अब कथावाचक की भूमिका निभाने के अलावा उन्होंने श्रुति घोष के चरित्र को चित्रित किया, जो एक ऐसी लड़की थी जो भौतिक सुख सुविधाओं के लिए अपना सच्चा प्यार छोड़ देती है, जिस फ़िल्म को 14 सितंबर 2012 को रिलीज़ किया गया था। और समीक्षकों से अत्यधिक सकारात्मक समीक्षकों के साथ 1.75 मिलियन यूएस 22 मिलियन की कमाई करते हुए ये एक प्रमुख व्यावसायिक सफलता थी। डी क्रूज के प्रदर्शन की अच्छी तरह से सराहना की गई थी, जिससे उन्होंने फिल्म फेयर सर्वश्रेष्ठ महिला पदार्पण पुरस्कार मिला था। साथ ही सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेत्री के लिए फिल्म फेयर पुरस्कार के लिए नामांकित भी मिला था। फिल्म फेयर से रचित गुप्ताने ने कहा है कि इलियाना की पहली फ़िल्म है, लेकिन उनका शानदार प्रदर्शन सिर्फ़ एक वसीयतनामा में तेलुगु दर्शक और सुपरस्टार क्यों मानते हैं? क्योंकि निश्चित रूप से वे भी मदद करते हैं। वो बर्फ़ी में सबसे अधिक आकर्षक हैं और दार्जिलिंग की सुंदर पहाड़ियों को भी चमकाती हैं। राजीव मसंद ने कहा है कि इलियाना ने अपनी पहली हिंदी फ़िल्म में एक स्थायी छाप छोड़ी, जो उन सुंदर अभिव्यंजक आँखों के माध्यम से प्यार और दर्द दोनों को व्यक्त करती हैं। फ़िल्म को Busan international film festival, Marrakech international film festival में प्रदर्शित किया गया था और इसे पचासवें अकादमी पुरस्कारों के लिए ऑस्कर में भारत और आधिकारिक प्रविष्टि के रूप में चुना गया था। वो अगली बार Rajkumar Santoshi action comedy film Phata poster Nikla hero में शाहिद कपूर के साथ दिखाई दी थी। मिश्रित समीक्षाओं के साथ 20 सितंबर 2013 को रिलीज़ हुई फ़िल्म और फ़िल्म को अंततः बॉक्स ऑफ़िस पर खराब ग्रासर घोषित किया गया था। हालाँकि डी क्रूज को उनके प्रदर्शन के लिए मिश्रित समीक्षाएँ मिली। The time of India ने कहा है कि उनकी भावनाओं के साथ अच्छी थी, लेकिन अभी तक कॉमेडी में इतनी अच्छी नहीं है। अप्रैल 2014 में उसने मेंस वर्ल्ड पत्रिका के लिए एक फ़ोटो शूट किया था, जिसे 2014 की उनकी पहली रिलीज़ आने वाली रोमांटिक एक्शन कॉमेडी फ़िल्म मैं तेरा हीरो थी, जो तेलुगु फ़िल्म कदीरिगा की रीमेक थी, जिसके द्वारा निर्मित किया गया था और बालाजी मोशन पिक्चर और डेविड धवन द्वारा निर्देशित वरुण धवन और नरगिस फखरी के साथ उन्होंने सुनैना गोराडिया की भूमिका निभाई। फ़िल्म को समीक्षकों से मिश्रित समीक्षाएँ मिली हैं, हालाँकि ये फ़िल्म बॉक्स ऑफ़िस पर सफल रही। इसके बाद वह सैफ अली खान की पहली प्रोडक्शन हैप्पी एंडिंग में नज़र आई थी, जहाँ उन्होंने सैफ अली खान, गोविंदा और कलवी कोचलिन के साथ मुख्य भूमिकाएँ निभाई हैं, जो 21 सितंबर से लेकर 21 नवंबर 2014 को रिलीज़ हुई थी। इसे फ़िल्म को नकारात्मक समीक्षा मिली और बॉक्स ऑफ़िस पर खराब प्रदर्शन किया था। एक विश्राम लेने के बाद फरवरी 2016 में उन्होंने अक्षय कुमार को रुस्तम शुरू की, जो रुस्तम 2016 में रिलीज़ हुई। यह फ़िल्म 2016 की सबसे अधिक कमाई करने वाली भारतीय फ़िल्मों में से एक के रूप में उभरी थी, जिसने बॉक्स ऑफ़िस पर टू मिलियन से अधिक की कमाई की। इलियाना को सिंधिया पावरी के रूप में उनके प्रदर्शन के लिए सराहा गया था, जिसने उन्हें कई पुरस्कार नामांकन भी मिले थे। उन्होंने 2017 में अर्जुन कपूर और अनिल कपूर के साथ अभिनीत उनकी मुबारका और अजय देवगन के साथ अभिनय करने वाली बादशाहो दोनों ही बॉक्स ऑफ़िस पर दर्शकों को खोजने में असफल रही थी। हालिया काम 2018 में वर्तमान में डी क्रूज को 2018 रेड की पहली रिलीज़ सकारात्मक, आलोचनात्मक और व्यावसायिक प्रतिक्रिया के लिए खुली। ये छः साल के अंतराल के बाद उन्होंने अपने अक्सर सह कलाकार रवि तेजा के साथ अभिनीत एक तेलुगु फ़िल्म अमर अकबर एंथोनी साइन की अच्छी उम्मीदों के बीच रिलीज़ हुई फ़िल्म ने सकारात्मक से लेकर नकारात्मक समीक्षाओं के साथ शुरुआत की और बॉक्स ऑफ़िस पर असफल रही थी, जिसे 2019 में वो अनीस बजमी की एक कॉमेडी फ़िल्म पागलपंथी में दिखाई दी थी। वो स्टार ब्रोकर हर्षद मेहता के जीवन पर अभिषेक बच्चन के साथ कोविड उन्नीस विलंबित फ़िल्म द बिग बुल एक जीवनी अपराध फ़िल्म में दिखाई दे रही हैं। उन्होंने अनफेयर एंड लवली का फिल्मांकन पूरा कर लिया है। ये बलविंदर सिंह और जंजुआ द्वारा निर्देशित और सोनी पिक्चर्स फ़िल्म द्वारा इंडिया द्वारा निर्मित एक आगामी भारतीय हिंदी भाषा की सामाजिक कॉमेडी फ़िल्म है। रणदीप हुड्डा और इलियाना डिक्रूज मुख्य भूमिकाओं में हैं। ये फ़िल्म गौरी त्वचा के प्रति भारत के जुनून को तलाशने वाली दोनों फ़िल्में हैं, जो 2021 में रिलीज़ होने वाली हैं। rustom film में ईशा गुप्ता ने अपने रोल को बखूबी प्ले किया है। तो ईशा गुप्ता एक भारतीय अभिनेत्री हैं। वो वर्ष 2007 में मिस इंडिया इंटरनेशनल का खिताब अपने नाम कर चुकी हैं। ईशा गुप्ता का जन्म 28 नवंबर उन्नीस सौ पचासी को दिल्ली में हुआ था। उनके पिता एयरफोर्स में सेवानिवृत्त हैं। उनकी माँ एक गृहिणी हैं। उनकी एक बहन है जिसका नाम नेहा है। ईशा ने अपनी शुरुआती पढ़ाई दिल्ली के सचहोल से ही संपन्न की है। उन्होंने मणिपाल इंडस्ट्री ऑफ कम्युनिकेशन से स्नातक की मानक डिग्री प्राप्त की है। उन्होंने अपने करियर में मिस इंडिया इंटरनेशनल का खिताब जीतने के बाद उन्होंने हिंदी सिनेमा में अपनी किस्मत आजमाई। उन्होंने हिंदी सिनेमा में भट्ट कैंप के ज़रिए फ़िल्म जन्नत टू से कदम रखा। इसके बाद वो फ़िल्म राज थ्री में नज़र आई। इस फ़िल्म में उनके अभिनय से आलोचकों द्वारा काफ़ी प्रशंसा की गई थी। महेश भट्ट ने तो उन्हें हिंदुस्तान की एंजेलिना जोली की भी उपाधि दे दी थी। उसके बाद वो अभय देओल संग फ़िल्म चक्रव्यूह में नज़र आई थी। उसके बाद 2014 की सबसे बड़ी फ्लॉप फ़िल्म हम शकल में सैफ अली खान और रितेश देशमुख और राम कपूर के साथ नज़र आई थी। क्राइम थ्रिलर फ़िल्म है। इस फ़िल्म को K F goods film Zee studios की R entertainment plan C studio द्वारा संयुक्त रूप से निर्मित किया गया है और इस फ़िल्म में Akshay Kumar, Rustom Pavri, ए नाभी अधिकारी, इलियाना डिक्रूज, अर्जन बाजवा और ईशा गुप्ता की मुख्य भूमिकाओं में हैं। यह फ़िल्म के एम नानावती बनाम महाराष्ट्र राज्य अदालत मामले पर आधारित है और एक नौसेना अधिकारी रुस्तम की कहानी सुनाते हैं, जो अपनी पत्नी सिंधिया के साथ एक खुशहाल रिश्ता साझा करते हैं। जल्द ही उसे एक करीबी दोस्त विक्रम के साथ उसके संबंध का पता चलता है और उस पर उसकी हत्या का आरोप लगाया जाता है। तो फ्रेंड्स, इस फ़िल्म को निर्देशित करने वाले हैं टीनू सुरेश देसाई और इस फ़िल्म की कहानी लिखी है विपुल के राहुल ने। तो फ्रेंड्स, ये मूवी आधारित है के एम नानावती पर। तो फ्रेंड्स, इस फ़िल्म को निर्मित करने वाले हैं अरुण भाटिया और नितिन केनी, आकाश चावला, वीरेंद्र अरोड़ा, ईश्वर कपूर, प्रेम अरोड़ा, अर्जुन एन कपूर और इस फ़िल्म को अभिनीत किया है Akshay Kumar, इलियाना डिक्रूज, ईशा गुप्ता, अर्जन बाजवा, Pawan Malhotra, कुमुद मिश्रा, उषा नाडकर्णी और इस फ़िल्म का छायांकन किया है संतोष थुदिलियल ने।
और इस फ़िल्म को संपादित किया है श्री नारायण सिंह ने। और इस फ़िल्म में गाने के बोल हैं जीत गांगुली, आरको, राघव सच्चर, अंकित तिवारी के। बैकग्राउंड स्कोर की रचना की है सुरिंदर सोढ़ी ने। उत्पादन कंपनी है जी स्टूडियोज, क्रियार्ज इंटरटेनमेंट के ऑफ़ गुड्स फ़िल्म योजना सी स्टूडियोज द्वारा। तो फ्रेंड्स, इस फ़िल्म को वितरित किया है Panorama studio, Zee studio international. तो फ्रेंड्स, इस फ़िल्म को रिलीज़ किया गया था 12 अगस्त 2016 को, देश भारत भाषा हिंदी। अगर हम इस फ़िल्म के बजट की बात करें तो इस फ़िल्म का कुल बजट था 50.28 करोड़ रुपए का। अगर इस फ़िल्म के बॉक्स ऑफ़िस कलेक्शन की बात की जाए तो इस फ़िल्म का कुल बॉक्स ऑफ़िस संग्रह था 216.35 करोड़। 50 करोड़ यूएस 6.3 मिलियन के बजट पर बनी फ़िल्म ने फरवरी 2016 में मुख्य फोटोग्राफी शुरू की और भारत में 12 अगस्त 2016 को नाटकीय रूप से रिलीज़ हुई थी। रुस्तम को आमतौर पर फ़िल्म के अभिनय और लेखन के समीक्षकों से सकारात्मक समीक्षाएँ मिली हैं। ये दुनिया भर में बॉक्स ऑफ़िस पर 210 करोड़ यूएस 26 मिलियन से अधिक की कमाई करने वाली बॉक्स ऑफ़िस की सफलता बन गई है और ज़्यादा सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली भारतीय फ़िल्मों में से एक थी। इसे चौंसठवें राष्ट्रीय फ़िल्म फेयर पुरस्कार में अक्षय कुमार को नाम मात्र का किरदार निभाने के लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का राष्ट्रीय फ़िल्म फेयर पुरस्कार दिया गया है। तो फ्रेंड्स, बिना देरी किए हुए इस फ़िल्म की कहानी को लेकर हम चलते हैं। तो अधिकारी रुस्तम पावरी ने उन्नीस सौ उनसठ में सिंधिया पावरी से खुशी खुशी शादी कर ली। उनकी शादी तब टूट जाती है जब उसे पता चलता है कि उसका दोस्त विक्रम मखीजा के साथ अफेयर चल रहा है। अपने जहाज़ की तैनाती से जल्दी लौटने के बाद रुस्तम को सिंधिया की अलमारी में विक्रम के प्रेम पत्र मिलते हैं। वो उसे खोजने की कोशिश में रुस्तम दोनों को साथ देख लेता है और वो घर लौट आता है और सिंधिया के लौटने का इंतज़ार करता है और फिर प्रेम पत्रों के साथ उसका सामना करता है, लेकिन सिंधिया के समझाने से पहले ही वो वहाँ से चला जाता है। इसके बाद रुस्तम नौसेना के जहाज़ के शस्त्रागार से खुद के लिए एक पिस्तौल लेता है और रक्षा मुख्यालय नई दिल्ली में रक्षा सचिव के जी बख्शी को एक ट्रंक कॉल करता है। बाद में वो विक्रम को पहले उसके कार्यालय में और फिर उसके घर पर खोजता है। रुस्तम के विक्रम के बेडरूम में प्रवेश करने के बाद नौकर तीन गोलियाँ की आवाज़ सुनता है और कमरे में भागता है, ये देखने के लिए कि विक्रम की छाती पर तीन गोलियाँ लगी हैं और रुस्तम हाथ में पिस्तौल लेकर चला आ रहा है। रुस्तम तुरंत पुलिस के सामने आत्मसमर्पण कर देता है और वरिष्ठ निरीक्षक विसेंट लोम्बो जाँच शुरू करते हैं। विक्रम की बहन प्रीति मखीजा सरकारी वकील लक्ष्मण खंगानी से रुस्तम को कड़ी से कड़ी सजा दिलाने के लिए मिलती हैं। रुस्तम किसी भी मदद लेने के लिए इनकार कर देता है और अपने दम पर केस लड़ने का फैसला करता है और पुलिस हिरासत को तहरीर देता है कि रुस्तम के वरिष्ठ नौसेना अधिकारी रियर एडमिरल प्रशांत कामत दो गुंडों को दस्तावेजों के एक सेट की खोज के लिए उसके घर भेजते हैं, लेकिन वे कुछ भी खोजने में विफल रहते हैं। डरी हुई सिंधिया रुस्तम को सूचित करने के लिए जेल जाती है, जो अंत में सिंधिया से मिलता है और उसकी कहानी सुनाता है कि कैसे वो अकेली और परेशान थी जब रुस्तम कई महीनों के लिए लंदन चला गया था। प्रीति की मिली भगत से विक्रम ने सिंधिया के अकेलेपन का फ़ायदा उठाया और वो उसके प्यार में पड़ गई। हालाँकि विक्रम की हत्या के दिन सिंधिया ने अपनी शादी की खातिर पहले ही उसे संबंध तोड़ लिया था। रुस्तम के निर्देश पर सिंधिया कामत को आवश्यक दस्तावेजों के बदले में पाँच करोड़ रुपए के लिए ब्लैकमेल करती थी। अदालत की सुनवाई में रुस्तम अप्रत्याशित रूप से न्यायाधीश पटेल के सामने दोषी नहीं होने का अनुरोध करता है, जिसके परिणामस्वरूप नौ सदस्यीय जूरी परीक्षण होता है, जिसमें मुकदमे की समाप्ति पर रुस्तम को जूरी द्वारा दोषी नहीं पाया गया है, क्योंकि उसने आत्मरक्षा में विक्रम को गोली मार दी थी। इस बीच यह पता चला है कि लोबो दिल्ली में था और वो रुस्तम द्वारा किए गए ट्रंक कॉल की रिकॉर्डिंग प्राप्त करने के लिए बख्शी से मिला था। बम्बई में वापस आने पर ट्रैक कॉल बजती है और जिससे लगभग सभी को यकीन हो जाता है कि रुस्तम दोषी नहीं है और वो उनकी राय तय करने के लिए जूरी के लिए अदालती कार्रवाई समाप्त हो जाती है। फैसले के दिन पूर्व संध्या पर रुस्तम ने लोबो को सच बताया और वो उन्नीस सौ अट्ठावन में लंदन में एक विमान वाहक पोत का निरीक्षण करने के लिए कई महीनों तक तैनात रहा, जिससे नौसेना खरीदना चाहती थी। लेकिन निरीक्षण पर रुस्तम ने पाया कि वो वाहक की पतवार जंग खा गई थी और वाहक को भारत में स्थानांतरित करने से पहले इसकी मरम्मत और संशोधित करना आवश्यक होगा। विक्रम भारत द्वारा खरीदे जाने वाले विमान वाहक पोत के लिए पैरवी कर रहा था और उसने कामत के साथ उसे यह कहने के लिए रिश्वत देने का प्रयास किया कि वो वाहक समुद्र में चलने योग्य है। जब रुस्तम ने लंदन में बख्शी को सूचित करने का प्रयास किया तो बख्शी ने उसे रिश्वत देने और वाहक को भारत लाने का भी प्रयास किया था। विक्रम ने उसे मारने की कोशिश की और रुस्तम ने गुस्से में उसे थप्पड़ मार दिया। यह मानते हुए कि उसने अपनी वर्दी की ताकत दिखाई है। विक्रम ने रुस्तम को अपनी पैसों की ताकत दिखाने और उससे बदला लेने के लिए सिंधिया को डेट किया था, लेकिन वास्तव में उसे कभी पसंद नहीं आया। रुस्तम विक्रम के प्रतिशोध के क्रोधित होकर नौसैनिक जहाज़ के शस्त्रागार से एक पिस्तौल ले गया। फिर बख्शी को यह कहते हुए बुलाया कि वह विक्रम को बख्शने वाला नहीं है और उसके पास नौसेना के लिए वाहक।
की अयोग्यता को उजागर करने वाले कागजात हैं। रुस्तम फिर विक्रम के घर गया और उसे गोली मार दी। इसके बाद बख्शी ने कामत को दस्तावेज़ लाने के लिए भेज दिया, जो रुस्तम ने कहा कि उसके पास है और लोबो द्वारा ट्रंक कॉल की रिकॉर्डिंग के कहने पर उसे अपने भ्रष्टाचार को छिपाने के लिए आधी रिकॉर्डिंग दे दी है। रुस्तम का कहना है कि उन्होंने विमान वाहक पोत के बारे में कुछ भी नहीं बताया ताकि नौसेना की छवि खराब ना हो सके। रुस्तम तब खुलासा करता है कि वास्तव में उसके पास वाहक के क्षेत्रग्रस्त होने के प्रमाण से संबंधित कोई दस्तावेज़ नहीं थे। अगले दिन न्यायाधीश और जूरी द्वारा रुस्तम को निर्दोष घोषित किया जाता है। रुस्तम और सिंधिया सिर ऊँचा करके कोर्ट से बाहर निकलते हैं और टेप आधा करने के लिए रुस्तम को बख्शी उच्च स्तर पर सौदे में शामिल हैं। से मिले बख्शी के सभी कमीशन के पैसे मिलने के बाद फ़िल्म रुस्तम और सिंधिया दंपति के साथ छुट्टी पर समाप्त होती है। रुस्तम को खरीद का परीक्षण स्थानीय समाचार पत्र में पढ़ने के बाद पता चलता है कि वो वाहक भारत में एक मज़बूत स्थिति में आ रहा है, जैसा कि उसने चाहा था। तो फ्रेंड्स, आइए जानते हैं कि इस फ़िल्म में किसने कौन सा रोल निभाया है तो उनके बारे में। तो कमांडर रुस्तम रूसी पावरी के रूप में अक्षय कुमार जी हैं और सिंधिया पावरी रुस्तम की पत्नी के रूप में इलियाना डिक्रूज हैं और विक्रम मखीजा के रूप में अर्जन बाजवा हैं और Isha Gupta हैं और पवन मल्होत्रा वरिष्ठ निरीक्षक विसेंट लोम्बो के रूप में हैं। उषा नाथकर्णी जमुना बाई के रूप में रुस्तम की नौकरानी हैं। लोक अभियोजक लक्ष्मण खगनी प्रीति के वकील के रूप में हैं। कुमुद मिश्रा एरिक बिलमोरिया के रूप में हैं और जज पटेल के रूप में अनंग देसाई हैं। Parmeet Sethi air admiral Prashant Kamat flag के रूप में हैं और कैप्टन सीपी चेरियन के रूप में इंद्रनील भट्टाचार्य हैं। कमलजीत सिंह हैं, हेड कांस्टेबल तुकाराम यादव के रूप में ब्रजेंद्र काला हैं, लेफ्टिनेंट के रूप में गिरीश शाहदेव हैं, सेनापति कमल पुजारी के रूप में और सब इंस्पेक्टर उमाकांत पाटिल के रूप में अभय कुलकर्णी हैं और वरुण वर्मा के रूप में हैं। सममानिका सिंह रोजी कास्ट के रूप में विक्रम के कार्यालय की श्री दीपक घी वाला भाना भाई वारली के रूप में विक्रम के घर की मदद की है और चंदू के रूप में इश्तियाक खान हैं, झगड्डू के रूप में नमन जैन हैं, सुभाष चक्रवर्ती एक होटल बेटर रंजीत दास के रूप में हैं, विपुल के राहुल कप्तान के रूप में हैं, सुरेश सिप्पी मुख्य साहब के रूप में हैं, दामोदर के रूप में राजेश एस खत्री हैं और समीर शाह हैं, हरीश खत्री हैं, होमी वाडिया एडवोकेट होरराब खंडवाला के रूप में हैं, जमशेद जी जीजा भाई के रूप में मोहित सत्यानंद हैं और टिकट ब्लैकमेलर के रूप में रंजन राज हैं, रमाकांत वर्मा इन ईस्ट इंडिया जूरी के रूप में हैं। तो rustom प्रोडक्शन को अप्रैल 2016 में केंट के रोमांटिक मोटाज के लिए फिल्माया गया था, जहां rustom Akshay Kumar और Scindia Ileana D Cruz Aylesford, Cadbury Maidstone, Leeds Castle, Dover front और साउथ में द चेकर्स इन सब सहित इंग्लैंड का दौरा करते हैं। फोरलैंड लाइट हाउस ऐतिहासिक डॉकयार्ड चैथम में नौसैनिक बंदरगाह और जहाज के भी दृश्य हैं। कुमार और ट्विंकल खन्ना को एक नौसेना अधिकारी की भूमिका निभाने के लिए कुमार द्वारा पहनी गई पोशाक की नीलामी के लिए कानूनी नोटिस भेजा गया था। उस पर सशस्त्र बलों की भावनाओं के साथ खिलवाड़ करने का आरोप लगाया गया था। फ्रेंड्स, आइए जानते हैं इस फिल्म के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में। तो भारत में इसका बॉक्स ऑफिस कलेक्शन इस फिल्म ने को 12 अगस्त 2016 का पूरे भारत में 217 स्क्रीनों पर मोहनजोदड़ो के साथ रिलीज हुई थी। rustom ने पहले दिन लगभग 14.11 करोड़ की कमाई की। तो फिल्म ने दूसरी शुरुआती सप्ताह में 50 करोड़ और भारत में अपने पहले सप्ताह में 90.9 करोड़ की कमाई की थी। अगर अंतर्राष्ट्रीय प्रदर्शन की बात करें तो फिल्म ने अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी अच्छा प्रदर्शन किया है। अपनी शुरुआती सप्ताह में लगभग तीन मिलियन की कमाई की थी। तो इस फिल्म का स्कोर सुरिंदर सोढ़ी द्वारा रचित है। rustom में दिखाए गए सभी गीतों को मनोज मुंतशिर द्वारा लिखे गए गीतों के साथ आरको, राघव सच्चर, अंकित तिवारी और जीत गांगुली द्वारा संगीतबद्ध किया गया था। फिल्म के साउंड ट्रैक एल्बम का पहला गाना तेरे संग यारा आतिफ असलम द्वारा गाया गया था और आरको द्वारा रचित है, जिसे 6 जुलाई 2016 को जारी किया गया था। और इस फिल्म का दूसरा साउंड ट्रैक rustom वही शीर्षक से 13 जुलाई को जारी किया गया था, जिसे 2016 में सभी गीत मनोज मुंतशिर द्वारा लिखे गए और पूर्ण संगीत एल्बम 14 जुलाई 2016 को जारी किया गया था, जिसे 29 अक्टूबर 2019 को जी म्यूजिक कंपनी के आधिकारिक यूट्यूब चैनल पर अरिजीत सिंह के गायन के साथ ढल जॉन में गीत का एक नया संस्करण भी जारी किया गया था, जिसे सभी गीत मनोज मुंतशिर द्वारा लिखे गए थे। rustom फिल्म में कुल 11 गाने हैं जो इस प्रकार हैं। नंबर एक तेरे संग यारा, इसको गाया है आतिफ असलम ने। नंबर दो rustom वाही, इसको गाया है सुकृति कक्कर ने। नंबर तीन ताई है, इसको गाया अंकित तिवारी जी ने। नंबर चार देखा है हजारों दफ़ा, इसको गाया है अरिजीत सिंह और पलक मुच्छल जी ने। नंबर पाँच ढल जौन में, इसको गाया है जुबिन नौटियाल ने। नंबर छः जब तुम होते हो, इसको गाया श्रेयस घोषाल ने और अंकित तिवारी जी ने। नंबर सात rustom वही थी, इसको गाया है राघव सच्चर ने। नंबर आठ rustom वाही मराठी, इसको जसराज जोशी जी ने गाया है। नंबर नौ rustom वाही, इसको गाया है जसराज जोशी जी ने। नंबर दस तेरे बिना यार, जिसको गाया है जसराज जी ने। नंबर ग्यारह ढल जौन में, इसको गाया है अरिजीत सिंह और आकांक्षा शर्मा ने। rustom film में Akshay Kumar जी के द्वारा निभाया गया रोल नौसेना अधिकारी का बहुत ही अच्छा रहा और उस रोल को देखकर दर्शकों को काफ़ी अच्छाई महसूस हुई और दर्शकों ने काफ़ी उनकी सराहना भी की है। तो आइए जानते हैं Akshay Kumar जी के बारे में। तो इनका जन्म 9 सितंबर उन्नीस सौ सड़सठ को पेशेवर रूप से Akshay Kumar के रूप में जाने जाते थे। वह एक भारतीय मूल के कनाडाई अभिनेता और फिल्म निर्माता हैं जो भारत में काम करते हैं और हिंदी सिनेमा में अभिनय के 30 से अधिक वर्षों में Akshay Kumar ने 100 से अधिक फिल्मों में अभिनय किया है और वो कई पुरस्कार जीत चुके हैं, जिनमें से दो राष्ट्रीय फिल्म फेयर पुरस्कार और दो फिल्म फेयर पुरस्कार शामिल हैं। उन्हें भारत सरकार से भारत का चौथा सर्वोच्च नागरिक सम्मान पद्मश्री प्राप्त हुआ है, जिसे 2009 में Akshay Kumar भारतीय सिनेमा के सबसे सफल अभिनेताओं में से एक हैं। फोर्ब्स ने 2015 और 2020 तक Akshay Kumar को दुनिया से सबसे ज़्यादा कमाई करने वाले हस्तियों और सबसे ज़्यादा कमाई करने वाले अभिनेताओं की सूची में शामिल किया गया है, जिन्हें 2019 और 2020 के बीच वो दोनों सूचियों में एकमात्र भारतीय थे। इनका जन्म राजीव हरिओम भाटिया जी का जन्म 9 सितंबर उन्नीस सौ सड़सठ को अमृतसर, पंजाब, भारत में हुआ था। इनकी राष्ट्रीयता 2011 तक भारतीय छोड़ दिया, उसके बाद कनाडा के थे। इन्होंने alma mater Guru Nanak Khalsa college of arts science and commerce. इनका व्यवसाय अभिनेता और फिल्म निर्माता और टेलीविज़न व्यक्तित्व हैं। इन्होंने अपने करियर की शुरुआत उन्नीस सौ इक्यानवे से वर्तमान तक। इनकी पत्नी है ट्विंकल खन्ना। Akshay Kumar ने उन्नीस सौ इक्यानवे में सौगंध के साथ अपना करियर शुरू किया और एक साल बाद एक्शन थ्रिलर खिलाड़ी के साथ उन्हें पहली व्यावसायिक सफलता मिली। फिल्म ने उन्हें 1990 के दशक में एक एक्शन स्टार के रूप में स्थापित किया और मोहरा उन्नीस सौ चौरानबे और जानवर उन्नीस सौ निन्यानवे में जैसी एक्शन फिल्मों के अलावा खिलाड़ी फिल्म श्रृंखला में कई फिल्मों का नेतृत्व किया था। हालांकि ये दिल्लगी उन्नीस सौ चौरानवे में रोमांस के साथ उनके शुरुआती प्रयास को सकारात्मक रूप से प्राप्त किया गया था। ये अगले दशक में था कि Akshay Kumar ने अपनी भूमिकाओं की सीमा का विस्तार किया है। उन्होंने रोमांटिक फिल्में धड़कन 2000, अंदाज 2003, नमस्ते लंदन के लिए पहचान हासिल की, जिसे 2007 और जबकि उनके करियर में व्यावसायिक रूप से उतार चढ़ाव आया था। उनकी मुख्य धारा की सफलता 2007 में लगातार चार बॉक्स ऑफिस हिट फिल्मों के साथ बढ़ी। ये 2009 और 2011 के बीच गिरावट की एक छोटी अवधि तक लगातार थे।
जिसके बाद उन्होंने राउडी राठौर 2012 और हॉलीडे 2014 सहित कई फ़िल्मों के साथ अपनी स्थितियों को मज़बूत किया था। इसके अलावा इस समय के आसपास उनकी कई फ़िल्मों की आलोचनात्मक प्रतिक्रियाओं में सुधार हुआ है, जिसे स्पेशल 26 2013, बेबी 2015 और एयरलिफ्ट 2016 में उनके काम को सराहा गया है और उन्होंने क्राइम थ्रिलर रुस्तम 2016 के लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का राष्ट्रीय फिल्मफेयर पुरस्कार जीता। उन्होंने अपनी स्वयं निर्मित सामाजिक फ़िल्मों टॉयलेट एक प्रेम कथा के लिए और नोटिस अर्जित किया था, जिसे 2017 और पैडमैन 2018 के साथ युद्ध फ़िल्म केसरी 2019 और 2019 में mission Mangal Housefull four good news और 2021 की एक्शन फ़िल्म सूर्यवंशी के साथ बॉक्स ऑफ़िस पर रिकॉर्ड बनाए थे। अक्षय कुमार ने अभिनय के अलावा एक रंट अभिनेता के रूप में भी काम किया है, जिसे 2008 में उन्होंने फियर फैक्टर खतरों के खिलाड़ी की मेजबानी की शुरुआत की और चार सत्रों की मेजबानी की। उन्होंने 2014 में TV reality show dare to dance भी लॉन्च किया और उनके ऑफ़ स्क्रीन काम में विश्व कबड्डी लीग में टीम खुलासा वॉरियर्स का स्वामित्व हासिल है। अभिनेता ने देश में महिला सुरक्षा के लिए मार्शल आर्ट प्रशिक्षण स्कूल भी स्थापित किए थे। 2011 में कनाडाई संघीय चुनाव के दौरान या बाद में कंजर्वेटिव सरकार ने अक्षय कुमार को कनाडा की नागरिकता प्रदान की और एक अल्पज्ञात कानून को लागू करके जिसने कनाडा के अप्रवासियों के लिए एक सामान्य निवास आवश्यकता को दरकिनार करने की अनुमति दी। कंजर्वेटिव पार्टी में एक पूर्व मंत्री टोनी क्लेमेंट के अनुसार कुमार द्वारा कनाडा भारतीय संबंधों को आगे बढ़ाने के लिए उपयोग करने के लिए स्टार पावर और कनाडा के व्यापार संबंधों के लिए वाणिज्य संबंधों की पेशकश के बदले में नागरिकता प्रदान की गई थी। फ़िल्म क्षेत्र पर्यटन क्षेत्र में rustom film को डायरेक्ट किया है टीनू सुरेश देसाई जी ने। तो टीनू सुरेश देसाई जी एक भारतीय फ़िल्म निर्देशक हैं, जिन्होंने 2016 की हॉरर फ़िल्म 1920 में लंदन से बॉलीवुड में अपनी शुरुआत की, जिसमें से उन्होंने समरन जोशी और मीरा चोपड़ा ने अभिनय किया था, जो 2016 के लिए उनकी अगली रिलीज़ थी। अक्षय कुमार स्टार रुस्तम कथित तौर पर के एम नानावती बनाम महाराष्ट्र राज्य के उन्नीस सौ उनसठ के अदालती मामले पर आधारित है। इस फ़िल्म में इलियाना डिक्रूज, अर्जन बाजवा और ईशा गुप्ता भी प्रमुख भूमिकाओं में हैं। टीनू देसाई जी का जन्म भारत में हुआ था। इनकी राष्ट्रीयता भारतीय है। इनका व्यवसाय फ़िल्म निर्देशक हैं। rustom film में इलियाना डी क्रूज ने अपने रोल को बखूबी प्ले किया, जो कि अक्षय कुमार की पत्नी के रूप में प्ले किया था। उनके द्वारा निभाया गया रोल दर्शकों को काफ़ी पसंद आया था। तो इलियाना डिक्रूज का जन्म 1 नवंबर उन्नीस सौ सत्तासी को हुआ था, जो एक भारतीय मूल की पुर्तगाली अभिनेत्री और मॉडल हैं, जो मुख्य रूप से तेलुगु और तमिल और हिंदी भाषाओं की फ़िल्मों में दिखाई देती हैं। डिक्रूज का जन्म मुंबई में हुआ था और उन्होंने अपने अधिकांश बचपन गोवा में बिताया। डिक्रूज ने दो हज़ार में तेलुगु भाषा की फिल्म देवदासु के साथ अपनी शुरुआत की, जो एक व्यावसायिक सफलता थी। उन्होंने फिल्म फेयर अवार्ड साउथ और फिल्म फेयर अवार्ड सहित कई पुरस्कार शामिल हैं। इनका व्यवसाय अभिनेत्री हैं। इन्होंने अपने करियर की शुरुआत 2006 से की, जो पोकिरी 2006, राखी 2006, मुन्ना 2007 और जलसा 2008, किक 2009 और जुलाली 2012 सहित कई सफल फिल्मों के साथ डी क्रूज ने तेलुगु सिनेमा में एक अग्रणी अभिनेत्री के रूप में खुद को स्थापित किया है। उन्होंने केडी 2006 के साथ तमिल सिनेमा में अपनी शुरुआत की और व्यावसायिक रूप से सफल शंकर की ननाबन 2012 में अभिनय किया। डी क्रूज ने 2012 में अनुराग बसु की कॉमेडी ड्रामा बर्फी के साथ हिंदी सिनेमा में विस्तार किया, जिसके लिए उन्होंने सर्वश्रेष्ठ महिला पदार्पण के लिए फिल्मफेयर पुरस्कार जीता और मैं तेरा हीरो 2004, रुस्तम 2016 और रेड 2018 में प्रमुख महिला की भूमिका निभाई थी। तो आइए जानते हैं इलियाना डिक्रूज के जीवन परिचय के बारे में। तो डिक्रूज का जन्म 1 नवंबर उन्नीस सौ सत्तासी को महिम मुंबई में एक कैथोलिक पिता और मुस्लिम मां के यहाँ हुआ था। जब वो 10 साल की थी तब उनका परिवार पारा गोवा चला गया था। उनका पहला पोर्टफोलियो जनवरी 2003 में बनाया गया था, जिसे डिक्रूज ने इसे आपदा कहा और इसके बाद फोटोशूट और रैप शो के अगले वर्ष एक दूसरे पोर्टफोलियो का नेतृत्व किया था, जिसमें इलेक्ट्रिकस, इमामी ट्रैक और फेयर एंड लवली से उसके विज्ञापन उतरे। उत्तरार्ध विशेष रूप से जिसे राकेश रोशन द्वारा निर्देशित किया गया था, उसे एक्सपोजर दिया गया और फीचर फिल्मों में अभिनय के लिए कई प्रस्ताव लिए थे, जिसे डिक्रूज ने 2014 में पुर्तगाली राष्ट्रीयता हासिल कर ली थी और वह वर्ब के साथ एक साक्षात्कार में उसने कहा कि पुर्तगाल उसके वंश का एक हिस्सा था। वो ऑस्ट्रेलियाई फोटोग्राफर एंड्रयू नीबोन के साथ रिश्ते में थी। ये अफवाह थी कि वह पहले ही शादी कर चुके थे, जिसे 28 अगस्त 2019 को भारतीय मीडिया ने इस खबर को प्रसारित किया कि युगल का संबंध टूट गया है। इन्होंने 2005 में डिक्रूज को निर्देशक तेजा द्वारा ऑडियंस के लिए बुलाया गया था, लेकिन परियोजना रद्द कर दी गई थी। उन्होंने वाई बी एस चौधरी द्वारा निर्देशित तेलुगु भाषा की रोमांस फिल्म देवासु से 2006 में पिक्चर फिल्म की शुरुआत की, जिस फिल्म का काम शुरू करने से पहले उन्होंने अरुणा बिच्छू के साथ अभिनय की कक्षाएं ली। वो याद करती हैं कि फिल्मांकन के दौरान उन्होंने दबाव महसूस किया, लगभग रोई और आगे नहीं जाना चाहती, लेकिन उनकी मां द्वारा उन्हें प्रोत्साहित करने के बाद आगे बढ़ी। उन्हें जीवन भर का व्याख्यान सुबह तीन बजे दिया।
इडली की एक समीक्षा में कहा गया है कि उसने छेनी हुई विशेषताएँ हुई और मरने के लिए एक आंकड़ा है। वर्ष की पहली व्यावसायिक रूप से सफल तेलुगु फ़िल्म बन गई थी। अंततः लगभग 140 मिलियन की कमाई की, जबकि डी क्रूज ने सर्वश्रेष्ठ महिला नवोदित के लिए फिल्म फेयर पुरस्कार अर्जित किया था। वो अगली बार गैंगस्टर फ़िल्म पोकरी में दिखाई दी थी, जिसमें उसने एक रेबिक्स शिक्षक की भूमिका निभाई थी, जिसे एक भ्रष्ट पुलिस अधिकारी द्वारा परेशान किया जाता है। फ़िल्म एक उच्च स्तरीय सफलता थी, जो उस समय सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली तेलुगु फ़िल्म के रूप में उभरी थी। उन्होंने केडी 2006 में तमिल भाषा की फ़िल्म की शुरुआत की। हालाँकि फ़िल्म ने बॉक्स ऑफ़िस पर इतना अच्छा प्रदर्शन नहीं किया। डी क्रूज उन्हें दी जाने वाली सभी फ़िल्मों को स्वीकार करने में बहुत व्यस्त रही। उनकी तेलुगु फ़िल्म खतरनाक 2006, जिसमें से उन्होंने रवि तेजा के साथ अभिनय किया और अपेक्षा की अनुरूप प्रदर्शन नहीं किया, जिसका श्रेय उनके ग्लैमरस रूप से दिया गया था, जो दर्शकों को पसंद नहीं आ रहा है। राखी 2006 और मुन्ना जैसी उनकी रिलीज़ के बाद उन्होंने अपने करियर में एक सफलता का अनुभव किया। 2007 में आलोचनात्मक और आर्थिक रूप से सफल साबित हुई थी। तेलुगु सिनेमा में सफलता और स्थापना। इन्होंने 2007 से 2011 तक डी क्रूज 2007 की फ़िल्म आटा में दिखाई दी थी, जिसे एक विरोधी प्रदर्शन का नेतृत्व करते हुए और अपने अपराधों के लिए सजा की मांग करते हुए गृह मंत्री के कुटिल बेटे, जिसके द्वारा उसे निशाना बनाया जा रहा था, उसे भगाने वाली एक कॉलेज छात्रा सत्या के रूप में उसके प्रदर्शन के लिए उसे अनुकूल समीक्षाएँ मिली हैं, जिसे 2008 में उन्होंने त्रिविक्रम श्रीनिवास द्वारा निर्देशित एक्शन फ़िल्म जलसा में महिला प्रधान की भूमिका निभाई। डी क्रूज को मोटे तौर पर सकारात्मक टिप्पणी मिली, जिसमें आलोचकों ने कहा कि वह सुंदर, बेहद शांत और पूरी फ़िल्म में बिट ठाठ और तेजस्वी दिख रही थी। जलसा के लिए पाँच पुरस्कारों में से एक हैं और साउथ स्कोप स्टाइल अवार्ड्स, जिसके अलावा छप्पनवें फिल्मफेयर अवार्ड साउथ में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री के लिए फिल्मफेयर पुरस्कार के लिए नामांकित प्राप्त किया था। उन्होंने 2009 में उनकी पहली रिलीज़, जिसका शीर्षक किक था, को भी बॉक्स ऑफ़िस पर सफल घोषित किया गया था। उस वर्ष सबसे अधिक कमाई करने वाली फ़िल्मों में से एक बन गई थी। उस वर्ष बाद उन्होंने रेचिपो और वाई बी एस चौधरी की सलीम फ़िल्मों में अभिनय किया था। दोनों ने बॉक्स ऑफ़िस पर खराब प्रदर्शन किया। डी क्रूज की 2011 में दो रिलीज़ हुई। उस वर्ष उनकी पहली फ़िल्म शक्ति थी, जिसमें उन्होंने मुख्य महिला की भूमिका निभाई थी। उन्होंने फ़िल्म के प्रचार के हिस्से के रूप में जूनियर एनटीआर के साथ इस फ़िल्म के ऑडियो रिलीज़ समारोह के लिए एक मंच प्रदर्शन किया था। सामाजिक फंतासी फ़िल्म 250 अरब में बनी अब तक की सबसे महँगी तेलुगु फ़िल्म है। उनकी अगली रिलीज़ नेनू ना राक्षसी थी, जिसने पुरी जगन्नाथ के साथ उनके दूसरे सहयोग को चिन्हित किया था। हालाँकि फ़िल्म असफल रही, लेकिन समीक्षकों द्वारा उनके प्रदर्शन को सकारात्मक रूप से सराहा गया।
एक इंडिलिगिट्स समीक्षक ने उन्हें फ़िल्म में सुखद आश्चर्य के रूप में वर्णित किया है, क्योंकि वो रोई और मुस्कुराई गम दिखी थी, सहानुभूति को पकड़ा और ऐसे चेहरे बनाए जो दृश्यों के लिए उपयुक्त थे। जबकि सिनेमाई घरों में समीक्षकों से कहा कि फ़िल्म में एक उज्जवल स्थान था। इलियाना वो आश्चर्यजनक दिखती हैं और नायक के लिए एक निपुण वरिष्ठ की तरह भी हैं। वो अपनी हाल की असफलताओं के बावजूद डी क्रूज दक्षिण भारत में सबसे अधिक वेतन पाने वाली अभिनेत्रियों में से एक बन गई थी। बॉलीवुड की शुरुआत और सफलता 2012 से 2017 तक इन्होंने 2012 की शुरुआत में इन्होंने एस शंकर द्वारा निर्देशित तमिल फ़िल्म नानबन में अभिनय किया था, जो 2009 की हिंदी फ़िल्म थ्री इडियट्स की रीमेक थी। फ़िल्म ने प्रदर्शन की प्रशंसा करते हुए आलोचकों से उच्च सकारात्मक समीक्षाएँ प्राप्त की हैं और ये अपने पहले सप्ताह में बॉक्स ऑफ़िस पर 400 मिलियन यूएस 5.0 मिलियन की कमाई के साथ एक बड़ी वित्तीय सफलता बन गई थी। उनकी अगली रिलीज़ अगली एक्शन कॉमेडी जुलाई थी, जिसे त्रिविक्रम श्रीनिवासन ने लिखा और निर्देशित किया था। डी क्रूज को अल्लू अर्जुन से सकारात्मक रूप से मधु के रूप में चित्रित किया गया था। फ़िल्म सकारात्मक समीक्षा के साथ खुली और 2012 में तीसरी बार सबसे बड़ी हिट और तेलुगु में सबसे बड़ी हिट बन गई थी। उसके बाद उन्होंने पुरी जगन्नाथ की कॉमेडी देवुडु चेसिना मानुसुलू में अभिनय किया। इस फ़िल्म में उन्होंने एक टैक्सी ड्राइवर की भूमिका निभाई थी, जो फ़िल्म को मिश्रित समीक्षाएँ मिली और अंत में बॉक्स ऑफ़िस पर इसका प्रदर्शन कम रहा था। डी क्रूज ने अनुराग बसु की बर्फ़ी के साथ अपना हिंदी डेब्यू किया। अब कथावाचक की भूमिका निभाने के अलावा उन्होंने श्रुति घोष के चरित्र को चित्रित किया, जो एक ऐसी लड़की थी जो भौतिक सुख सुविधाओं के लिए अपना सच्चा प्यार छोड़ देती है, जिस फ़िल्म को 14 सितंबर 2012 को रिलीज़ किया गया था। और समीक्षकों से अत्यधिक सकारात्मक समीक्षकों के साथ 1.75 मिलियन यूएस 22 मिलियन की कमाई करते हुए ये एक प्रमुख व्यावसायिक सफलता थी। डी क्रूज के प्रदर्शन की अच्छी तरह से सराहना की गई थी, जिससे उन्होंने फिल्म फेयर सर्वश्रेष्ठ महिला पदार्पण पुरस्कार मिला था। साथ ही सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेत्री के लिए फिल्म फेयर पुरस्कार के लिए नामांकित भी मिला था। फिल्म फेयर से रचित गुप्ताने ने कहा है कि इलियाना की पहली फ़िल्म है, लेकिन उनका शानदार प्रदर्शन सिर्फ़ एक वसीयतनामा में तेलुगु दर्शक और सुपरस्टार क्यों मानते हैं? क्योंकि निश्चित रूप से वे भी मदद करते हैं। वो बर्फ़ी में सबसे अधिक आकर्षक हैं और दार्जिलिंग की सुंदर पहाड़ियों को भी चमकाती हैं। राजीव मसंद ने कहा है कि इलियाना ने अपनी पहली हिंदी फ़िल्म में एक स्थायी छाप छोड़ी, जो उन सुंदर अभिव्यंजक आँखों के माध्यम से प्यार और दर्द दोनों को व्यक्त करती हैं। फ़िल्म को Busan international film festival, Marrakech international film festival में प्रदर्शित किया गया था।
और इसे पचासवें अकादमी पुरस्कारों के लिए ऑस्कर में भारत और आधिकारिक प्रविष्टि के रूप में चुना गया था। वो अगली बार Rajkumar Santoshi action comedy film फटा पोस्टर निकला हीरो में शाहिद कपूर के साथ दिखाई दी थी। मिश्रित समीक्षाओं के साथ 20 सितंबर 2013 को रिलीज़ हुई फ़िल्म और फ़िल्म को अंततः बॉक्स ऑफ़िस पर खराब ग्रासर घोषित किया गया था। हालाँकि डी क्रूज को उनके प्रदर्शन के लिए मिश्रित समीक्षाएँ मिली। द टाइम ऑफ़ इंडिया ने कहा है कि उनकी भावनाओं के साथ अच्छी थी, लेकिन अभी तक कॉमेडी में इतनी अच्छी नहीं है। अप्रैल 2014 में उसने मेंस वर्ल्ड पत्रिका के लिए एक फ़ोटो शूट किया था, जिसे 2014 की उनकी पहली रिलीज़ आने वाली रोमांटिक एक्शन कॉमेडी फ़िल्म मैं तेरा हीरो थी, जो तेलुगु फ़िल्म कदीरिगा की रीमेक थी, जिसके द्वारा निर्मित किया गया था और बालाजी मोशन पिक्चर और डेविड धवन द्वारा निर्देशित वरुण धवन और नरगिस फखरी के साथ उन्होंने सुनैना गोराडिया की भूमिका निभाई। फ़िल्म को समीक्षकों से मिश्रित समीक्षाएँ मिली हैं, हालाँकि ये फ़िल्म बॉक्स ऑफ़िस पर सफल रही। इसके बाद वह सैफ अली खान की पहली प्रोडक्शन हैप्पी एंडिंग में नज़र आई थी, जहाँ उन्होंने सैफ अली खान, गोविंदा और कल्कि कोचलिन के साथ मुख्य भूमिकाएँ निभाई हैं, जो 21 सितंबर से लेकर 21 नवंबर 2014 को रिलीज़ हुई थी। इसे फ़िल्म को नकारात्मक समीक्षा मिली और बॉक्स ऑफ़िस पर खराब प्रदर्शन किया था। एक विश्राम लेने के बाद फरवरी 2016 में उन्होंने अक्षय कुमार को रुस्तम शुरू की, जो रुस्तम 2016 में रिलीज़ हुई। यह फ़िल्म 2016 की सबसे अधिक कमाई करने वाली भारतीय फ़िल्मों में से एक के रूप में उभरी थी, जिसने बॉक्स ऑफ़िस पर टू मिलियन से अधिक की कमाई की। इलियाना को सिंधिया पावरी के रूप में उनके प्रदर्शन के लिए सराहा गया था, जिसने उन्हें कई पुरस्कार नामांकन भी मिले थे। उन्होंने 2017 में अर्जुन कपूर और अनिल कपूर के साथ अभिनीत उनकी मुबारका और अजय देवगन के साथ अभिनय करने वाली बादशाहो दोनों ही बॉक्स ऑफ़िस पर दर्शकों को खोजने में असफल रही थी। हालिया काम 2018 में वर्तमान में डी क्रूज को 2018 रेड की पहली रिलीज़ सकारात्मक, आलोचनात्मक और व्यावसायिक प्रतिक्रिया के लिए खुली। ये छः साल के अंतराल के बाद उन्होंने अपने अक्सर सह कलाकार रवि तेजा के साथ अभिनीत एक तेलुगु फ़िल्म अमर अकबर एंथोनी साइन की अच्छी उम्मीदों के बीच रिलीज़ हुई फ़िल्म ने सकारात्मक से लेकर नकारात्मक समीक्षाओं के साथ शुरुआत की और बॉक्स ऑफ़िस पर असफल रही थी, जिसे 2019 में वो अनीस बजमी की एक कॉमेडी फ़िल्म पागलपंथी में दिखाई दी थी। वो स्टार ब्रोकर हर्षद मेहता के जीवन पर अभिषेक बच्चन के साथ कोविड उन्नीस विलंबित फ़िल्म द बिग बुल एक जीवनी अपराध फ़िल्म में दिखाई दे रही हैं। उन्होंने अनफेयर एंड लवली का फिल्मांकन पूरा कर लिया है। ये बलविंदर सिंह और जंजुआ द्वारा निर्देशित और सोनी पिक्चर्स फ़िल्म द्वारा इंडिया द्वारा निर्मित एक आगामी भारतीय हिंदी भाषा की सामाजिक कॉमेडी फ़िल्म है। रणदीप हुड्डा और इलियाना डिक्रूज मुख्य भूमिकाओं में हैं। ये फ़िल्म गौरी त्वचा के प्रति भारत के जुनून को तलाशने वाली दोनों फ़िल्में हैं, जो 2021 में रिलीज़ होने वाली हैं। rustom film में ईशा गुप्ता ने अपने रोल को बखूबी प्ले किया है। तो ईशा गुप्ता एक भारतीय अभिनेत्री हैं। वो वर्ष 2007 में मिस इंडिया इंटरनेशनल का खिताब अपने नाम कर चुकी हैं। ईशा गुप्ता का जन्म 28 नवंबर उन्नीस सौ पचासी को दिल्ली में हुआ था। उनके पिता एयरफोर्स में सेवानिवृत्त हैं। उनकी माँ एक गृहिणी हैं। उनकी एक बहन है जिसका नाम नेहा है। ईशा ने अपनी शुरुआती पढ़ाई दिल्ली के सचहोल से ही संपन्न की है। उन्होंने मणिपाल इंडस्ट्री ऑफ कम्युनिकेशन से स्नातक की मानक डिग्री प्राप्त की है। उन्होंने अपने करियर में मिस इंडिया इंटरनेशनल का खिताब जीतने के बाद उन्होंने हिंदी सिनेमा में अपनी किस्मत आजमाई। उन्होंने हिंदी सिनेमा में भट्ट कैंप के ज़रिए फ़िल्म जन्नत टू से कदम रखा। इसके बाद वो फ़िल्म राज थ्री में नज़र आई। इस फ़िल्म में उनके अभिनय से आलोचकों द्वारा काफ़ी प्रशंसा की गई थी। महेश भट्ट ने तो उन्हें हिंदुस्तान की एंजेलिना जोली की भी उपाधि दे दी थी। उसके बाद वो अभय देओल संग फ़िल्म चक्रव्यूह में नज़र आई थी। उसके बाद 2014 की सबसे बड़ी फ्लॉप फ़िल्म हम शकल में सैफ अली खान और रितेश देशमुख और राम कपूर के साथ नज़र आई थी। K F goods film Zee studios की R entertainment plan C studio द्वारा संयुक्त रूप से निर्मित किया गया है और इस फ़िल्म में Akshay Kumar, Rustom Pavri, ए नाभी अधिकारी, इलियाना डिक्रूज, अर्जन बाजवा और ईशा गुप्ता की मुख्य भूमिकाओं में हैं। यह फ़िल्म के एम नानावती बनाम महाराष्ट्र राज्य अदालत मामले पर आधारित है और एक नौसेना अधिकारी रुस्तम की कहानी सुनाते हैं, जो अपनी पत्नी सिंधिया के साथ एक खुशहाल रिश्ता साझा करते हैं। जल्द ही उसे एक करीबी दोस्त विक्रम के साथ उसके संबंध का पता चलता है और उस पर उसकी हत्या का आरोप लगाया जाता है। तो फ्रेंड्स, इस फ़िल्म को निर्देशित करने वाले हैं टीनू सुरेश देसाई और इस फ़िल्म की कहानी लिखी है विपुल के राहुल ने। तो फ्रेंड्स, ये मूवी आधारित है के एम नानावती पर। तो फ्रेंड्स, इस फ़िल्म को निर्मित करने वाले हैं अरुण भाटिया और नितिन केनी, आकाश चावला, वीरेंद्र अरोड़ा, ईश्वर कपूर अरोड़ा, अर्जुन एन कपूर और इस फ़िल्म को अभिनीत किया है Akshay Kumar, इलियाना डिक्रूज, ईशा गुप्ता, अर्जन बाजवा, पवन मल्होत्रा, कुमुद मिश्रा, उषा उषा नाडकर्णी और इस फ़िल्म का छायांकन किया है संतोष थुदिलियल ने और इस फ़िल्म को संपादित किया है श्री नारायण सिंह ने और इस फ़िल्म में गाने के बोल हैं जीत गांगुली, आरको, राघव सच्चर, अंकित तिवारी के। बैकग्राउंड स्कोर की रचना की है सुरिंदर सोढ़ी ने। उत्पादन कंपनी है जी स्टूडियोज, क्रियार्ज इंटरटेनमेंट के ऑफ़ गुड्स फ़िल्म योजना सी स्टूडियोज द्वारा। तो फ्रेंड्स, इस फ़िल्म को वितरित किया है Panorama studio, Zee studio international. तो फ्रेंड्स, इस फ़िल्म को रिलीज़ किया गया था 12 अगस्त 2016 को। देश भारत भाषा हिंदी। अगर हम इस फ़िल्म के बजट की बात करें तो इस फ़िल्म का कुल बजट था पॉइंट अट्ठाईस करोड़ रुपए का। अगर इस फ़िल्म के बॉक्स ऑफ़िस कलेक्शन की बात की जाए तो इस फ़िल्म का कुल बॉक्स ऑफ़िस संग्रह था 216.35 करोड़। 50 करोड़ यूएस 6.3 मिलियन के बजट पर बनी फ़िल्म ने फरवरी 2016 में मुख्य फोटोग्राफी शुरू की और भारत में 12 अगस्त 2016 को नाटकीय रूप से रिलीज़ हुई थी। रुस्तम को आमतौर पर फ़िल्म के अभिनय और लेखन के समीक्षकों से सकारात्मक समीक्षाएँ मिली हैं। ये दुनिया भर में बॉक्स ऑफ़िस पर 210 करोड़ यूएस 26 मिलियन से अधिक की कमाई करने वाली बॉक्स ऑफ़िस की सफलता बन गई है और ज़्यादा सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली भारतीय फ़िल्मों में से एक थी। इसे चौंसठवें राष्ट्रीय फ़िल्म फेयर पुरस्कार में Akshay Kumar को नाम मात्र का किरदार निभाने के लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का राष्ट्रीय फ़िल्म फेयर पुरस्कार दिया गया है। तो फ्रेंड्स, बिना देरी किए हुए इस फ़िल्म की कहानी को लेकर हम चलते हैं। तो अधिकारी रुस्तम पावरी ने उन्नीस सौ उनसठ में सिंधिया पावरी से खुशी खुशी शादी कर ली। उनकी शादी तब टूट जाती है जब उसे पता चलता है कि उसका दोस्त विक्रम मखीजा के साथ अफेयर चल रहा है। अपने जहाज़ की तैनाती से जल्दी लौटने के बाद रुस्तम को सिंधिया की अलमारी में विक्रम के प्रेम पत्र मिलते हैं। वो उसे खोजने की कोशिश में रुस्तम दोनों को साथ देख लेता है और वो घर लौट आता है और सिंधिया के लौटने का इंतज़ार करता है और फिर प्रेम पत्रों के साथ उसका सामना करता है, लेकिन सिंधिया के समझाने से पहले ही वो वहाँ से चला जाता है। इसके बाद रुस्तम नौसेना के जहाज़ के शस्त्रागार से खुद के लिए एक पिस्तौल लेता है और रक्षा मुख्यालय नई दिल्ली में रक्षा सचिव के जी बख्शी को एक ट्रंक कॉल करता है। बाद में वो विक्रम को पहले उसके कार्यालय में और फिर उसके घर पर खोजता है। रुस्तम के विक्रम के बेडरूम में प्रवेश करने के बाद नौकर तीन गोलियाँ की आवाज़ सुनता है और कमरे में भागता है, ये देखने के लिए कि विक्रम की छाती पर तीन गोलियाँ लगी हैं और रुस्तम हाथ में पिस्तौल लेकर चला आ रहा है। रुस्तम तुरंत पुलिस के सामने आत्मसमर्पण कर देता है और वरिष्ठ निरीक्षक विसेंट लोम्बो जाँच शुरू करते हैं। विक्रम की बहन प्रीति मखीजा सरकारी वकील लक्ष्मण खंगानी से रुस्तम को कड़ी से कड़ी सजा दिलाने के लिए मिलती हैं। रुस्तम किसी भी मदद लेने के लिए इनकार कर देता है और अपने दम पर केस लड़ने का फैसला करता है और पुलिस हिरासत को तहरीर देता है कि रुस्तम के वरिष्ठ नौसेना अधिकारी रियर एडमिरल प्रशांत कामत दो गुंडों को दस्तावेजों के एक सेट की खोज के लिए उसके घर भेजते हैं, लेकिन वे कुछ भी खोजने में विफल रहते हैं। डरी हुई सिंधिया रुस्तम को सूचित करने के लिए जेल जाती है, जो अंत में सिंधिया से मिलता है और उसकी कहानी सुनाता है कि कैसे वो अकेली और परेशान थी जब रुस्तम कई महीनों के लिए लंदन चला गया था। प्रीति की मिली भगत से विक्रम ने सिंधिया के अकेलेपन का फ़ायदा उठाया और वो उसके प्यार में पड़ गई। हालाँकि विक्रम की हत्या के दिन सिंधिया ने अपनी शादी की खातिर पहले ही उसे संबंध तोड़ लिया था। रुस्तम के निर्देश पर सिंधिया कामत को आवश्यक दस्तावेजों के बदले में पाँच करोड़ रुपए के लिए ब्लैकमेल करती थी। अदालत की सुनवाई में रुस्तम अप्रत्याशित रूप से न्यायाधीश पटेल के सामने दोषी नहीं होने का अनुरोध करता है, जिसके परिणामस्वरूप नौ सदस्यीय जूरी परीक्षण होता है, जिसमें मुकदमे की समाप्ति पर रुस्तम को जूरी द्वारा दोषी नहीं पाया गया है, क्योंकि उसने आत्मरक्षा में विक्रम को गोली मार दी थी। इस बीच यह पता चला है कि लोबो दिल्ली में था और वो रुस्तम द्वारा किए गए ट्रंक कॉल की रिकॉर्डिंग प्राप्त करने के लिए बख्शी से मिला था। बम्बई में वापस आने पर ट्रैक कॉल बजती है और जिससे लगभग सभी को यकीन हो जाता है कि रुस्तम दोषी नहीं है और वो उनकी राय तय करने के लिए जूरी के लिए अदालती कार्रवाई समाप्त हो जाती है। फैसले के दिन पूर्व संध्या पर रुस्तम ने लोबो को सच बताया और वो उन्नीस सौ अट्ठावन में लंदन में एक विमान वाहक पोत का निरीक्षण करने के लिए कई महीनों तक तैनात रहा, जिससे नौसेना खरीदना चाहती थी। लेकिन निरीक्षण पर रुस्तम ने पाया कि वो वाहक की पतवार जंग खा गई थी और वाहक को भारत में स्थानांतरित करने से पहले इसकी मरम्मत और संशोधित करना आवश्यक होगा। विक्रम भारत द्वारा खरीदे जाने वाले विमान वाहक पोत के लिए पैरवी कर रहा था और उसने कामत के साथ उसे यह कहने के लिए रिश्वत देने का प्रयास किया कि वो वाहक समुद्र में चलने योग्य है। जब रुस्तम ने लंदन में बख्शी को सूचित करने का प्रयास किया तो बख्शी ने उसे रिश्वत देने और वाहक को भारत लाने का भी प्रयास किया था। विक्रम ने उसे मारने की कोशिश की और रुस्तम ने गुस्से में उसे थप्पड़ मार दिया, यह मानते हुए कि उसने अपनी वर्दी की ताकत दिखाई है। विक्रम ने रुस्तम को अपनी पैसों की ताकत दिखाने और उससे बदला लेने के लिए सिंधिया को डेट किया था, लेकिन वास्तव में उसे कभी पसंद नहीं आया। रुस्तम विक्रम के प्रतिशोध के क्रोधित होकर नौसैनिक जहाज के शस्त्रागार से एक पिस्तौल ले गया। फिर बख्शी को यह कहते हुए बुलाया कि वह विक्रम को बख्शने वाला नहीं है और उसके पास नौसेना के लिए वाहक की अयोग्यता को उजागर करने वाले कागजात हैं। रुस्तम फिर विक्रम के घर गया और उसे गोली मार दी। इसके बाद बख्शी ने कामत को दस्तावेज लाने के लिए भेज दिया, जो रुस्तम ने कहा कि उसके पास है और लोबो द्वारा ट्रंक कॉल की रिकॉर्डिंग के कहने पर उसे अपने भ्रष्टाचार को छिपाने के लिए आधी रिकॉर्डिंग दे दी है। रुस्तम का कहना है कि उन्होंने विमान वाहक पोत के बारे में कुछ भी नहीं बताया ताकि नौसेना की छवि खराब ना हो सके। रुस्तम तब खुलासा करता है कि वास्तव में उसके पास वाहक के क्षतिग्रस्त होने के प्रमाण से संबंधित कोई दस्तावेज नहीं थे। अगले दिन न्यायाधीश और जूरी द्वारा रुस्तम को निर्दोष घोषित किया जाता है। रुस्तम और सिंधिया सिर ऊंचा करके कोर्ट से बाहर निकलते हैं और टेप आधा करने के लिए रुस्तम को बख्शी उच्च स्तर पर सौदे में शामिल हैं। से मिले बख्शी के सभी कमीशन के पैसे मिलने के बाद फिल्म रुस्तम और सिंधिया दंपति के साथ छुट्टी पर समाप्त होती है। रुस्तम को खरीद का परीक्षण स्थानीय समाचार पत्र में पढ़ने के बाद पता चलता है कि वो वाहक भारत में एक मजबूत स्थिति में आ रहा है, जैसा कि उसने चाहा था। तो फ्रेंड्स, आइए जानते हैं कि इस फिल्म में किसने कौन सा रोल निभाया है तो उनके बारे में। तो कमांडर रुस्तम रूसी पावरी के रूप में अक्षय कुमार जी हैं और सिंधिया पावरी रुस्तम की पत्नी के रूप में इलियाना डिक्रूज हैं और विक्रम मखीजा के रूप में अर्जन बाजवा हैं और Isha Gupta हैं और Pawan Malhotra वरिष्ठ निरीक्षक विसेंट लोम्बो के रूप में हैं। उषा नाथकर्णी जमुना बाई के रूप में रुस्तम की नौकरानी हैं। लोक अभियोजक लक्ष्मण खगनी प्रीति के वकील के रूप में हैं। कुमुद मिश्रा एरिक बिलमोरिया के रूप में हैं और जज पटेल के रूप में अनंग देसाई हैं। Parmeet Sethi air admiral Prashant Kamat flag के रूप में हैं और कैप्टन सीपी चेरियन के रूप में इंद्रनील भट्टाचार्य हैं। कमलजीत सिंह हैं। हेड कांस्टेबल तुकाराम यादव के रूप में ब्रजेंद्र काला हैं। लेफ्टिनेंट के रूप में गिरीश सहदेव हैं। सेनापति कमल पुजारी के रूप में और सब इंस्पेक्टर उमाकांत पाटिल के रूप में अभय कुलकर्णी हैं और वरुण वर्मा के रूप में हैं। सम मानिका सिंह रोजी कास्ट के रूप में विक्रम के कार्यालय की श्री दीपक घीवाला भाना भाई वारली के रूप में विक्रम के घर की मदद की है और चंदू के रूप में इश्तियाक खान हैं। झगड्डू के रूप में नमन जैन हैं। सुभाष चक्रवर्ती एक होटल वेटर रंजीत दास के रूप में हैं। विपुल के राहुल कप्तान के रूप में हैं। सुरेश सिप्पी मुख्य साहब के रूप में हैं। दामोदर के रूप में राजेश एस खत्री हैं और समीर शाह हैं। हरीश खत्री हैं। होमी वाडिया एडवोकेट होरराब खंडवाला के रूप में हैं। जमशेद जी जीजा भाई के रूप में मोहित सत्यानंद हैं और टिकट ब्लैकमेलर के रूप में रंजन राज हैं। Ramakant Verma in East India jury के रूप में हैं। तो रुस्तम प्रोडक्शन को अप्रैल 2016 में केंट के रोमांटिक मोटाज के लिए फिल्माया गया था, जहां rustom akshykumar और Scindia Ileana D Cruz Aylesford Cadbury Maidstone Leeds Castle Dover front और साउथ में द चेकर्स इन सब सहित इंग्लैंड का दौरा करते हैं। फोरलैंड लाइट हाउस ऐतिहासिक डॉकयार्ड चैथम में नौसैनिक बंदरगाह और जहाज के भी दृश्य हैं। कुमार और ट्विंकल खन्ना को एक नौसेना अधिकारी की भूमिका निभाने के लिए कुमार द्वारा पहनी गई पोशाक की नीलामी के लिए कानूनी नोटिस भेजा गया था। उस पर सशस्त्र बलों की भावनाओं के साथ खिलवाड़ करने का आरोप लगाया गया था। फ्रेंड्स, आइए जानते हैं इस फिल्म के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में। तो भारत में इसका बॉक्स ऑफिस कलेक्शन इस फिल्म ने को 12 अगस्त 2016 का पूरे भारत में 217 स्क्रीनों पर मोहनजोदड़ो के साथ रिलीज हुई थी। रुस्तम ने पहले दिन लगभग 14.11 करोड़ की कमाई की।
तो फ़िल्म ने दूसरी शुरुआती सप्ताह में 50 करोड़ और भारत में अपने पहले सप्ताह में 90.9 करोड़ की कमाई की थी। अगर अंतर्राष्ट्रीय प्रदर्शन की बात करें तो फ़िल्म ने अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी अच्छा प्रदर्शन किया है। अपनी शुरुआती सप्ताह में लगभग तीन मिलियन की कमाई की थी। तो इस फ़िल्म का स्कोर सुरिंदर सोढ़ी द्वारा रचित है। रुस्तम में दिखाए गए सभी गीतों को मनोज मुंतशिर द्वारा लिखे गए गीतों के साथ आरको, राघव सच्चर, अंकित तिवारी और जीत गांगुली द्वारा संगीतबद्ध किया गया था। फ़िल्म के साउंड ट्रैक एल्बम का पहला गाना तेरे संग यारा आतिफ असलम द्वारा गाया गया था और आरको द्वारा रचित है, जिसे 6 जुलाई 2016 को जारी किया गया था। और इस फ़िल्म का दूसरा साउंड ट्रैक रुस्तम वही शीर्षक से 13 जुलाई को जारी किया गया था, जिसे 2016 में सभी गीत मनोज मुंतशिर द्वारा लिखे गए और पूर्ण संगीत एल्बम 14 जुलाई 2016 को जारी किया गया था, जिसे 29 अक्टूबर 2019 को जी म्यूजिक कंपनी के आधिकारिक यूट्यूब चैनल पर अरिजीत सिंह के गायन के साथ ढल जॉन में गीत का एक नया संस्करण भी जारी किया गया था, जिसे सभी गीत मनोज मुंतशिर द्वारा लिखे गए थे। rustom film में कुल 11 गाने हैं जो इस प्रकार हैं। नंबर एक, तेरे संग यारा, इसको गाया है आतिफ असलम ने। नंबर दो, रुस्तम वाही, इसको गाया है सुकृति कक्कर ने। नंबर तीन, ताई है, इसको गाया अंकित तिवारी जी ने। नंबर चार, देखा है हजारों दफ़ा, इसको गाया है अरिजीत सिंह और पलक मुच्छल जी ने। नंबर पाँच, ढल जौन में, इसको गाया है जुबिन नौटियाल ने। नंबर छः, जब तुम होते हो, इसको गाया श्रेयस घोषाल ने और अंकित तिवारी जी ने। नंबर सात, रुस्तम वही थी, इसको गाया है राघव सच्चर ने। नंबर आठ, रुस्तम वाही मराठी, इसको जसराज जोशी जी ने गाया है। नंबर नौ, रुस्तम वाही, इसको गाया है जसराज जोशी जी ने। नंबर दस, तेरे बिना, इसको गाया है जसराज जी ने। नंबर ग्यारह, ढल जौन में, इसको गाया है अरिजीत सिंह और आकांक्षा शर्मा ने। rustom film में Akshay Kumar जी के द्वारा निभाया गया रोल नौसेना अधिकारी का बहुत ही अच्छा रहा और उस रोल को देखकर दर्शकों को काफ़ी अच्छाई महसूस हुई और दर्शकों ने काफ़ी उनकी सराहना भी की है। तो आइए जानते हैं Akshay Kumar जी के बारे में। तो इनका जन्म 9 सितंबर उन्नीस सौ सड़सठ को पेशेवर रूप से Akshay Kumar के रूप में जाने जाते थे। वह एक भारतीय मूल के कनाडाई अभिनेता और फिल्म निर्माता हैं जो भारत में काम करते हैं और हिंदी सिनेमा में अभिनय के 30 से अधिक वर्षों में Akshay Kumar ने 100 से अधिक फिल्मों में अभिनय किया है और वो कई पुरस्कार जीत चुके हैं, जिनमें से दो राष्ट्रीय फिल्म फेयर पुरस्कार और दो फिल्म फेयर पुरस्कार शामिल हैं। उन्हें भारत सरकार से भारत का चौथा सर्वोच्च नागरिक सम्मान पद्मश्री प्राप्त हुआ है, जिसे 2009 में अक्षय कुमार भारतीय सिनेमा के सबसे सफल अभिनेताओं में से एक हैं। फोर्ब्स ने 2015 और 2020 तक अक्षय कुमार को दुनिया से सबसे ज़्यादा कमाई करने वाले हस्तियों और सबसे ज़्यादा कमाई करने वाले अभिनेताओं की सूची में शामिल किया गया है, जिन्हें 2019 और 2020 के बीच वो दोनों सूचियों में एकमात्र भारतीय थे। इनका जन्म राजीव हरिओम भाटिया जी का जन्म 9 सितंबर उन्नीस सौ सड़सठ को अमृतसर, पंजाब, भारत में हुआ था। इनकी राष्ट्रीयता 2011 तक भारतीय छोड़ दिया, उसके बाद कनाडा के थे। इन्होंने alma mater Guru Nanak Khalsa college of arts science and commerce. इनका व्यवसाय अभिनेता और फिल्म निर्माता और टेलीविज़न व्यक्तित्व हैं। इन्होंने अपने करियर की शुरुआत उन्नीस सौ इक्यानवे से वर्तमान तक। इनकी पत्नी है ट्विंकल खन्ना। अक्षय कुमार ने उन्नीस सौ इक्यानवे में सौगंध के साथ अपना करियर शुरू किया और एक साल बाद एक्शन थ्रिलर खिलाड़ी के साथ उन्हें पहली व्यावसायिक सफलता मिली। फिल्म ने उन्हें 1990 के दशक में एक एक्शन स्टार के रूप में स्थापित। मोहरा उन्नीस सौ चौरानबे और जानवर उन्नीस सौ निन्यानवे में जैसी एक्शन फिल्मों के अलावा खिलाड़ी फिल्म श्रृंखला में कई फिल्मों का नेतृत्व किया था। हालांकि ये दिल्लगी उन्नीस सौ चौरानवे में रोमांस के साथ उनके शुरुआती प्रयास को सकारात्मक रूप से प्राप्त किया गया था। ये अगले दशक में था कि अक्षय कुमार ने अपनी भूमिकाओं की सीमा का विस्तार किया है। उन्होंने रोमांटिक फिल्में धड़कन 2000, अंदाज 2003, नमस्ते लंदन के लिए पहचान हासिल की, जिसे 2007 और जबकि उनके करियर में व्यावसायिक रूप से उतार चढ़ाव आया था। उनकी मुख्य धारा की सफलता 2007 में लगातार चार बॉक्स ऑफिस हिट फिल्मों के साथ बढ़ी। ये 2009 और 2011 के बीच गिरावट की एक छोटी अवधि तक लगातार थे, जिसके बाद उन्होंने राउडी राठौर 2012 और हॉलीडे 2014 सहित कई फिल्मों के साथ अपनी स्थितियों को मजबूत किया था। इसके अलावा इस समय के आसपास उनकी कई फिल्मों की आलोचनात्मक प्रतिक्रियाओं में सुधार हुआ है, जिसे स्पेशल 26 2013, बेबी 2015 और एयरलिफ्ट 2016 में उनके काम को सराहा गया है। और उन्होंने क्राइम थ्रिलर रुस्तम 2016 के लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का राष्ट्रीय फिल्मफेयर पुरस्कार जीता। उन्होंने अपनी स्वयं निर्मित सामाजिक फिल्मों टॉयलेट एक प्रेम कथा के लिए और नोटिस अर्जित किया था, जिसे 2017 और पैडमैन 2018 के साथ युद्ध फिल्म केसरी 2019 और 2019 में mission Mangal Housefull four good news और 2021 की एक्शन फिल्म सूर्यवंशी के साथ बॉक्स ऑफिस पर रिकॉर्ड बनाए थे। अक्षय कुमार ने अभिनय के अलावा एक रंट अभिनेता के रूप में भी काम किया है, जिसे 2008 में उन्होंने फियर फैक्टर खतरों के खिलाड़ी की मेजबानी की शुरुआत की और चार सत्रों की मेजबानी की। उन्होंने 2014 में TV reality show dare to dance भी लॉन्च किया और उनके ऑफ स्क्रीन काम में विश्व कबड्डी लीग में टीम खुलासा वॉरियर्स का स्वामित्व हासिल है। अभिनेता ने देश में महिला सुरक्षा के लिए मार्शल आर्ट प्रशिक्षण स्कूल भी स्थापित किए थे। 2011 में कनाडाई संघीय चुनाव के दौरान या बाद में कंजर्वेटिव सरकार ने अक्षय कुमार को कनाडा की नागरिकता प्रदान की और एक अल्पज्ञात कानून को लागू करके, जिसने कनाडा के अप्रवासियों के लिए एक सामान्य निवास आवश्यकता को दरकिनार करने की अनुमति दी। कंजर्वेटिव पार्टी में एक पूर्व मंत्री टोनी क्लेमेंट के अनुसार कुमार द्वारा कनाडा भारतीय संबंधों को आगे बढ़ाने के लिए उपयोग करने के लिए स्टार पावर और कनाडा के व्यापार संबंधों के लिए वाणिज्य संबंधों की पेशकश के बदले में नागरिकता प्रदान की गई थी। फ़िल्म क्षेत्र पर्यटन क्षेत्र में rustom film को डायरेक्ट किया है टीनू सुरेश देसाई जी ने। तो टीनू सुरेश देसाई जी एक भारतीय फ़िल्म निर्देशक हैं, जिन्होंने 2016 की हॉरर फ़िल्म 1920 में लंदन से बॉलीवुड में अपनी शुरुआत की, जिसमें से उन्होंने समरन जोशी और मीरा चोपड़ा ने अभिनय किया था, जो 2016 के लिए उनकी अगली रिलीज़ थी। Akshay Kumar स्टार rustom कथित तौर पर के एम नानावती बनाम महाराष्ट्र राज्य के उन्नीस सौ उनसठ के अदालती मामले पर आधारित है। इस फ़िल्म में इलियाना डिक्रूज, अर्जन बाजवा और Isha Gupta भी प्रमुख भूमिकाओं में हैं। टीनू देसाई जी का जन्म भारत में हुआ था। इनकी राष्ट्रीयता भारतीय है। इनका व्यवसाय फ़िल्म निर्देशक हैं। rustom film में इलियाना डी क्रूज ने अपने रोल को बखूबी प्ले किया, जो कि अक्षय कुमार की पत्नी के रूप में प्ले किया था। उनके द्वारा निभाया गया रोल दर्शकों को काफ़ी पसंद आया था। तो इलियाना डिक्रूज का जन्म 1 नवंबर उन्नीस सौ सत्तासी को हुआ था, जो एक भारतीय मूल की पुर्तगाली अभिनेत्री और मॉडल हैं, जो मुख्य रूप से तेलुगु और तमिल और हिंदी भाषाओं की फ़िल्मों में दिखाई देती हैं। डिक्रूज का जन्म मुंबई में हुआ था और उन्होंने अपने अधिकांश बचपन गोवा में बिताया। डिक्रूज ने 2006 में तेलुगु भाषा की फ़िल्म देवदासु के साथ अपनी शुरुआत की, जो एक व्यावसायिक सफलता थी। उन्होंने फिल्म फेयर अवार्ड साउथ और फिल्म फेयर अवार्ड सहित कई पुरस्कार शामिल हैं। इनका व्यवसाय अभिनेत्री हैं। इन्होंने अपने करियर की शुरुआत 2006 से की, जो पोकिरी 2006, राखी 2006, मुन्ना 2007 और जलसा 2008, किक 2009 और जुलाली 2012 सहित कई सफल फ़िल्मों के साथ डी क्रूज ने तेलुगु सिनेमा में एक अग्रणी अभिनेत्री के रूप में खुद को स्थापित किया है। उन्होंने केडी 2006 के साथ तमिल सिनेमा में अपनी शुरुआत की और व्यावसायिक रूप से सफल शंकर की ननाबन 2012 में अभिनय किया। डी क्रूज ने 2012 में अनुराग बसु की कॉमेडी ड्रामा बर्फ़ी के साथ हिंदी सिनेमा में विस्तार किया, जिसके लिए उन्होंने सर्वश्रेष्ठ महिला पदार्पण के लिए फिल्मफेयर पुरस्कार जीता और मैं तेरा हीरो 2004, rustom 2016 और रेड 2018 में प्रमुख महिला की भूमिका निभाई थी। तो आइए जानते हैं इलियाना डिक्रूज के जीवन परिचय के बारे में। तो डिक्रूज का जन्म 1 नवंबर उन्नीस को महिम मुंबई में एक कैथोलिक पिता और मुस्लिम मां के यहाँ हुआ था। जब वो 10 साल की थी तब उनका परिवार पारा गोवा चला गया था। उनका पहला पोर्टफोलियो जनवरी 2003 में बनाया गया था, जिसे डिक्रूज ने इसे आपदा कहा और इसके बाद फोटोशूट और रैप शो के अगले वर्ष एक दूसरे पोर्टफोलियो का नेतृत्व किया था, जिसमें इलेक्ट्रिकस, इमामी ट्रैक और फेयर एंड लवली से उसके विज्ञापन उतरे। उत्तरार्ध विशेष रूप से जिसे राकेश रोशन द्वारा निर्देशित किया गया था, उसे एक्सपोजर दिया गया और फीचर फिल्मों में अभिनय के लिए कई प्रस्ताव लिए थे, जिसे डिक्रूज ने 2014 में पुर्तगाली राष्ट्रीयता हासिल कर ली थी और वह वर्ब के साथ एक साक्षात्कार में उसने कहा कि पुर्तगाल उसके वंश का एक हिस्सा था। वो ऑस्ट्रेलियाई फोटोग्राफर एंड्रयू नीबोन के साथ रिश्ते में थी। ये अफवाह थी कि वह पहले ही शादी कर चुके थे, जिसे 28 अगस्त 2019 को भारतीय मीडिया ने इस खबर को प्रसारित किया कि युगल का संबंध टूट गया है। इन्होंने 2005 में डिक्रूज को निर्देशक तेजा द्वारा ऑडियंस के लिए बुलाया गया था, लेकिन परियोजना रद्द कर दी गई थी। उन्होंने वाई बी एस चौधरी द्वारा निर्देशित तेलुगु भाषा की रोमांस फिल्म देवासु से 2006 में पिक्चर फिल्म की शुरुआत की, जिस फिल्म का काम शुरू करने से पहले उन्होंने अरुणा बिच्छू के साथ अभिनय की कक्षाएं ली। वो याद करती हैं कि फिल्मांकन के दौरान उन्होंने दबाव महसूस किया, लगभग रोई और आगे नहीं जाना चाहती, लेकिन उनकी मां द्वारा उन्हें प्रोत्साहित करने के बाद आगे बढ़ी। उन्हें जीवन भर का व्याख्यान सुबह तीन बजे दिया। इडली की एक समीक्षा में कहा गया है कि उसने छेनी हुई विशेषताएं हुई और मरने के लिए एक आंकड़ा है। वर्ष की पहली व्यावसायिक रूप से सफल तेलुगु फिल्म बन गई थी। अंततः लगभग 140 मिलियन की कमाई की, जबकि डी क्रूज ने सर्वश्रेष्ठ महिला नवोदित के लिए फिल्म फेयर पुरस्कार अर्जित किया था। वो अगली बार गैंगस्टर फिल्म पोकरी में दिखाई दी थी, जिसमें उसने एक रेबिक्स शिक्षक की भूमिका निभाई थी, जिसे एक भ्रष्ट पुलिस अधिकारी द्वारा परेशान किया जाता है। फिल्म एक उच्च स्तरीय सफलता थी, जो उस समय सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली तेलुगु फिल्म के रूप में उभरी थी। उन्होंने केडी 2006 में तमिल भाषा की फिल्म की शुरुआत की। हालाँकि फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर इतना अच्छा प्रदर्शन नहीं किया। डी क्रूज उन्हें दी जाने वाली सभी फिल्मों को स्वीकार करने में बहुत व्यस्त रही। उनकी तेलुगु फिल्म खतरनाक 2006, जिसमें से उन्होंने रवि तेजा के साथ अभिनय किया और अपेक्षा की अनुरूप प्रदर्शन नहीं किया, जिसका श्रेय उनके ग्लैमरस रूप से दिया गया था, जो दर्शकों को पसंद नहीं आ रहा है। राखी 2006 और मुन्ना जैसी उनकी रिलीज के बाद उन्होंने अपने करियर में एक सफलता का अनुभव किया।
2007 में आलोचनात्मक और आर्थिक रूप से सफल साबित हुई थी। तेलुगु सिनेमा में सफलता और स्थापना। इन्होंने 2007 से 2011 तक डी क्रूज 2007 की फ़िल्म आटा में दिखाई दी थी, जिसे एक विरोधी प्रदर्शन का नेतृत्व करते हुए और अपने अपराधों के लिए सजा की मांग करते हुए गृह मंत्री के कुटिल बेटे, जिसके द्वारा उसे निशाना बनाया जा रहा था, उसे भगाने वाली एक कॉलेज छात्रा सत्या के रूप में उसके प्रदर्शन के लिए उसे अनुकूल समीक्षाएँ मिली हैं, जिसे 2008 में उन्होंने त्रिविक्रम श्रीनिवास द्वारा निर्देशित एक्शन फ़िल्म जलसा में महिला प्रधान की भूमिका निभाई। डी क्रूज को मोटे तौर पर सकारात्मक टिप्पणी मिली, जिसमें आलोचकों ने कहा कि वह सुंदर, बेहद शांत और पूरी फ़िल्म में बिट ठाठ और तेजस्वी दिख रही थी। जलसा के लिए पाँच पुरस्कारों में से एक हैं और साउथ स्कोप स्टाइल अवार्ड्स, जिसके अलावा छप्पनवें फिल्मफेयर अवार्ड साउथ में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री के लिए फिल्मफेयर पुरस्कार के लिए नामांकित प्राप्त किया था। उन्होंने 2009 में उनकी पहली रिलीज़, जिसका शीर्षक किक था, को भी बॉक्स ऑफ़िस पर सफल घोषित किया गया था। उस वर्ष सबसे अधिक कमाई करने वाली फ़िल्मों में से एक बन गई थी। उस वर्ष बाद उन्होंने रेचिपो और वाई बी एस चौधरी की सलीम फ़िल्मों में अभिनय किया था। दोनों ने बॉक्स ऑफ़िस पर खराब प्रदर्शन किया। डी क्रूज की 2011 में दो रिलीज़ हुई। उस वर्ष उनकी पहली फ़िल्म शक्ति थी, जिसमें उन्होंने मुख्य महिला की भूमिका निभाई थी। उन्होंने फ़िल्म के प्रचार के हिस्से के रूप में जूनियर एनटीआर के साथ इस फ़िल्म के ऑडियो रिलीज़ समारोह के लिए एक मंच प्रदर्शन किया था। सामाजिक फंतासी फ़िल्म 250 अरब में बनी अब तक की सबसे महँगी तेलुगु फ़िल्म है। उनकी अगली रिलीज़ नेनू ना राक्षसी थी, जिसने पुरी जगन्नाथ के साथ उनके दूसरे सहयोग को चिन्हित किया था। हालाँकि फ़िल्म असफल रही, लेकिन समीक्षकों द्वारा उनके प्रदर्शन को सकारात्मक रूप से सराहा गया। एक इंटेलिजेंस समीक्षक ने उन्हें फ़िल्म में सुखद आश्चर्य के रूप में वर्णित किया है, क्योंकि वो रोई और मुस्कुराई गम दिखी थी, सहानुभूति को पकड़ा और ऐसे चेहरे बनाए जो दृश्यों के लिए उपयुक्त थे। जबकि सिनेमाई घरों में समीक्षकों से कहा कि फ़िल्म में एक उज्जवल स्थान था। इलियाना वो आश्चर्यजनक दिखती हैं और नायक के लिए एक निपुण वरिष्ठ की तरह भी हैं। वो अपनी हाल की असफलताओं के बावजूद डी क्रूज दक्षिण भारत में सबसे अधिक वेतन पाने वाली अभिनेत्रियों में से एक बन गई थी। बॉलीवुड की शुरुआत और सफलता 2012 से 2017 तक इन्होंने 2012 की शुरुआत में इन्होंने एस शंकर द्वारा निर्देशित तमिल फ़िल्म नानबन में अभिनय किया था, जो 2009 की हिंदी फ़िल्म थ्री इडियट्स की रीमेक थी। फ़िल्म ने प्रदर्शन की प्रशंसा करते हुए आलोचकों से उच्च सकारात्मक समीक्षाएँ प्राप्त की हैं और ये अपने पहले सप्ताह में बॉक्स ऑफ़िस पर 400 मिलियन यूएस 5.0 मिलियन की कमाई के साथ एक बड़ी वित्तीय सफलता बन गई थी। उनकी अगली release action comedy जुलाई थी, जिसे त्रिविक्रम अगली एक्शन कॉमेडी जुलाई थी, जिसे त्रिविक्रम श्रीनिवासन ने लिखा और निर्देशित किया था। डी क्रूज को अल्लू अर्जुन से सकारात्मक रूप से मधु के रूप में चित्रित किया गया था। फिल्म सकारात्मक समीक्षा के साथ खुली और 2012 में तीसरी बार सबसे बड़ी हिट और तेलुगु में सबसे बड़ी हिट बन गई थी। उसके बाद उन्होंने पुरी जगन्नाथ की कॉमेडी देवुडु चेसिना मानुसुलु में अभिनय किया। इस फिल्म में उन्होंने एक टैक्सी ड्राइवर की भूमिका निभाई थी, जो फिल्म को मिश्रित समीक्षाएं मिली और अंत में बॉक्स ऑफिस पर इसका प्रदर्शन कम रहा था। डी क्रूज ने अनुराग बसु की बर्फी के साथ अपना हिंदी डेब्यू किया। अब कथावाचक की भूमिका निभाने के अलावा उन्होंने श्रुति घोष के चरित्र को चित्रित किया, जो एक ऐसी लड़की थी जो भौतिक सुख सुविधाओं के लिए अपना सच्चा प्यार छोड़ देती है। जिस फिल्म को 14 सितंबर 2012 को रिलीज किया गया था और समीक्षकों से अत्यधिक सकारात्मक समीक्षकों के साथ 1.75 मिलियन यूएस 22 मिलियन की कमाई करते हुए ये एक प्रमुख व्यावसायिक सफलता थी। डी क्रूज के प्रदर्शन की अच्छी तरह से सराहना की गई थी, जिससे उन्होंने फिल्म फेयर सर्वश्रेष्ठ महिला पदार्पण पुरस्कार मिला था। साथ ही सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेत्री के लिए फिल्म फेयर पुरस्कार के लिए नामांकित भी मिला था। फिल्म फेयर से रचित गुप्ताने ने कहा है कि इलियाना की पहली फिल्म है, लेकिन उनका शानदार प्रदर्शन सिर्फ एक वसीयतनामा में तेलुगु दर्शक और सुपरस्टार क्यों मानते हैं, क्योंकि निश्चित रूप से वे भी मदद करते हैं। वो बर्फी में सबसे अधिक आकर्षक हैं और दार्जिलिंग की सुंदर पहाड़ियों को भी चमकाती हैं। राजीव मसंद ने कहा है कि इलियाना ने अपनी पहली हिंदी फिल्म में एक स्थायी छाप छोड़ी, जो उन सुंदर अभिव्यंजक आंखों के माध्यम से प्यार और दर्द दोनों को व्यक्त करती हैं। फिल्म को Busan international film festival, Marrakech international film festival में प्रदर्शित किया गया था और इसे पचासवें अकादमी पुरस्कारों के लिए ऑस्कर में भारत और आधिकारिक प्रविष्टि के रूप में चुना गया था। वो अगली बार Rajkumar Santoshi action comedy film Phata poster Nikla hero में शाहिद कपूर के साथ दिखाई दी थी। मिश्रित समीक्षाओं के साथ 20 सितंबर 2013 को रिलीज हुई फिल्म और फिल्म को अंततः बॉक्स ऑफिस पर खराब ग्रॉसर घोषित किया गया था। हालांकि डी क्रूज को उनके प्रदर्शन के लिए मिश्रित समीक्षाएं मिली। द टाइम ऑफ इंडिया ने कहा है कि उनकी भावनाओं के साथ अच्छी थी, लेकिन अभी तक कॉमेडी में इतनी अच्छी नहीं है। अप्रैल 2014 में उसने मेंस वर्ल्ड पत्रिका के लिए एक फोटो शूट किया था, जिसे 2014 की उनकी पहली रिलीज आने वाली रोमांटिक एक्शन कॉमेडी फिल्म मैं तेरा हीरो थी, जो तेलुगु फिल्म कदीरिगा की रीमेक थी, जिसके द्वारा निर्मित किया गया था और बालाजी मोशन पिक्चर और डेविड धवन द्वारा निर्देशित वरुण धवन और नरगिस फखरी के साथ उन्होंने सुनैना गोराडिया की भूमिका निभाई। फिल्म को समीक्षकों से मिश्रित समीक्षाएं मिली हैं, हालांकि ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सफल रही। इसके बाद वह सैफ अली खान की पहली प्रोडक्शन हैप्पी एंडिंग में नजर आई थी, जहां उन्होंने सैफ अली खान, गोविंदा और कल्कि कोचलिन के साथ मुख्य भूमिकाएं निभाई हैं, जो 21 सितंबर से लेकर 21 नवंबर 2014 को रिलीज़ हुई थी। इसे फ़िल्म को नकारात्मक समीक्षा मिली और बॉक्स ऑफ़िस पर खराब प्रदर्शन किया था। एक विश्राम लेने के बाद फरवरी 2016 में उन्होंने अक्षय कुमार को रुस्तम शुरू की, जो रुस्तम 2016 में रिलीज़ हुई। यह फ़िल्म 2016 की सबसे अधिक कमाई करने वाली भारतीय फ़िल्मों में से एक के रूप में उभरी थी, जिसने बॉक्स ऑफ़िस पर टू मिलियन से अधिक की कमाई की। इलियाना को सिंधिया पावरी के रूप में उनके प्रदर्शन के लिए सराहा गया था, जिसने उन्हें कई पुरस्कार नामांकन भी मिले थे। उन्होंने 2017 में अर्जुन कपूर और अनिल कपूर के साथ अभिनीत उनकी मुबारका और अजय देवगन के साथ अभिनय करने वाली बादशाहो दोनों ही बॉक्स ऑफ़िस पर दर्शकों को खोजने में असफल रही थी। हालिया काम 2018 में वर्तमान में डी क्रूज को 2018 रेड की पहली रिलीज़ सकारात्मक, आलोचनात्मक और व्यावसायिक प्रतिक्रिया के लिए खुली। ये छः साल के अंतराल के बाद उन्होंने अपने अक्सर सह कलाकार रवि तेजा के साथ अभिनीत एक तेलुगु फ़िल्म अमर अकबर एंथोनी साइन की अच्छी उम्मीदों के बीच रिलीज़ हुई फ़िल्म ने सकारात्मक से लेकर नकारात्मक समीक्षाओं के साथ शुरुआत की और बॉक्स ऑफ़िस पर असफल रही थी, जिसे 2019 में वो अनीस बजमी की एक कॉमेडी फ़िल्म पागलपंथी में दिखाई दी थी। वो स्टार ब्रोकर हर्षद मेहता के जीवन पर अभिषेक बच्चन के साथ कोविड उन्नीस विलंबित फ़िल्म द बिग बुल एक जीवनी अपराध फ़िल्म में दिखाई दे रही हैं। उन्होंने अनफेयर एंड लवली का फिल्मांकन पूरा कर लिया है। ये बलविंदर सिंह और जंजुआ द्वारा निर्देशित और सोनी पिक्चर्स फ़िल्म द्वारा इंडिया द्वारा निर्मित एक आगामी भारतीय हिंदी भाषा की सामाजिक कॉमेडी फ़िल्म है। रणदीप हुड्डा और इलियाना डिक्रूज मुख्य भूमिकाओं में हैं। ये फ़िल्म गौरी त्वचा के प्रति भारत के जुनून को तलाशने वाली दोनों फ़िल्में हैं, जो 2021 में रिलीज़ होने वाली हैं। rustom film में Isha गुप्ता ने अपने रोल को बखूबी प्ले किया है। तो Isha गुप्ता एक भारतीय अभिनेत्री हैं। वो वर्ष 2007 में मिस इंडिया इंटरनेशनल का खिताब अपने नाम कर चुकी हैं। Isha गुप्ता का जन्म 28 नवंबर उन्नीस सौ पचासी को दिल्ली में हुआ था। उनके पिता एयरफोर्स में सेवानिवृत्त हैं। उनकी मां एक गृहिणी हैं। उनकी एक बहन है जिसका नाम नेहा है। ईशा ने अपनी शुरुआती पढ़ाई दिल्ली के सचहोल से ही संपन्न की है। उन्होंने मणिपाल इंडस्ट्री ऑफ कम्युनिकेशन से स्नातक की मानक डिग्री प्राप्त की है। उन्होंने अपने करियर में मिस इंडिया इंटरनेशनल का खिताब जीतने के बाद उन्होंने हिंदी सिनेमा में अपनी किस्मत आजमाई। उन्होंने हिंदी सिनेमा में भट्ट कैंप के ज़रिए फ़िल्म जन्नत टू से कदम रखा। इसके बाद वो फ़िल्म राज थ्री में नज़र आई। इस फ़िल्म में उनके अभिनय से आलोचकों द्वारा काफ़ी प्रशंसा की गई थी। महेश भट्ट ने तो उन्हें हिंदुस्तान की एंजेलिना जोली की भी उपाधि दे दी थी। उसके बाद वो अभय देओल संग फ़िल्म चक्रव्यूह में नज़र आई थी। उसके बाद 2014 की सबसे बड़ी फ्लॉप फ़िल्म हम शकल में सैफ अली खान और रितेश देशमुख और राम कपूर के साथ नज़र आई थी। गुड्स फ़िल्म जी स्टूडियोज की R entertainment plan C studio द्वारा संयुक्त रूप से निर्मित किया गया है और इस फ़िल्म में Akshay Kumar, Rustom Pavri, ए नाभी अधिकारी, इलियाना डिक्रूज, अर्जन बाजवा और Isha Gupta की मुख्य भूमिकाओं में हैं। यह फिल्म के एम नानावती बनाम महाराष्ट्र राज्य अदालत मामले पर आधारित है और एक नौसेना अधिकारी rustom की कहानी सुनाते हैं, जो अपनी पत्नी सिंधिया के साथ एक खुशहाल रिश्ता साझा करते हैं। जल्द ही उसे एक करीबी दोस्त विक्रम के साथ उसके संबंध का पता चलता है और उस पर उसकी हत्या का आरोप लगाया जाता है। तो फ्रेंड्स, इस फिल्म को निर्देशित करने वाले हैं टीनू सुरेश देसाई और इस फिल्म की कहानी लिखी है विपुल के राहुल ने। तो फ्रेंड्स, ये मूवी आधारित है के एम नानावती पर। तो फ्रेंड्स, इस फिल्म को निर्मित करने वाले हैं अरुण भाटिया और नितिन केनी, आकाश चावला, वीरेंद्र अरोड़ा, ईश्वर कपूर, प्रेम अरोड़ा, अर्जुन एन कपूर और इस फिल्म को अभिनीत किया है Akshay Kumar, Ileana D'Cruz, Isha Gupta, Arjan Bajwa, Pawan Malhotra, Kumud Mishra, Usha Usha Nadkarni और इस फिल्म का छायांकन किया है संतोष थुदिलियल ने और इस फिल्म को संपादित किया है श्री नारायण सिंह ने। और इस फिल्म में गाने के बोल हैं जीत गांगुली, आरको, राघव सच्चर, अंकित तिवारी के। बैकग्राउंड स्कोर की रचना की है सुरिंदर सोढ़ी ने। उत्पादन कंपनी है जी स्टूडियोज, क्रियार्ज इंटरटेनमेंट के ऑफ गुड्स फिल्म योजना सी स्टूडियोज द्वारा। तो फ्रेंड्स, इस फिल्म को वितरित किया है Panorama studio, Zee studio international. तो फ्रेंड्स, इस फिल्म को रिलीज किया गया था 12 अगस्त 2016 को। देश भारत भाषा हिंदी। अगर हम इस फिल्म के बजट की बात करें तो इस फिल्म का कुल बजट था 50.28 करोड़ रुपए का। अगर इस फिल्म के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन की बात की जाए तो इस फिल्म का कुल बॉक्स ऑफिस संग्रह था 216.35 करोड़। 50 करोड़ यूएस 6.3 मिलियन के बजट पर बनी फिल्म ने फरवरी 2016 में मुख्य फोटोग्राफी शुरू की और भारत में 12 अगस्त 2016 को नाटकीय रूप से रिलीज हुई थी। rustom को आमतौर पर फिल्म के अभिनय और लेखन के समीक्षकों से सकारात्मक समीक्षाएं मिली हैं। ये दुनिया भर में बॉक्स ऑफिस पर 210 करोड़ यूएस 26 मिलियन से अधिक की कमाई करने वाली बॉक्स ऑफिस की सफलता बन गई है और ज़्यादा सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली भारतीय फिल्मों में से एक थी। इसे चौंसठवें राष्ट्रीय फिल्म फेयर पुरस्कार में Akshay Kumar को नाम मात्र का किरदार निभाने के लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का राष्ट्रीय फिल्म फेयर पुरस्कार दिया गया है। तो फ्रेंड्स, बिना देरी किए हुए इस फिल्म की कहानी को लेकर हम चलते हैं। तो अधिकारी rustom पावरी ने उन्नीस सौ उनसठ में सिंधिया पावरी से खुशी-खुशी शादी कर ली। उनकी शादी तब टूट जाती है जब उसे पता चलता है कि उसका दोस्त विक्रम मखीजा के साथ अफेयर चल रहा है। अपने जहाज की तैनाती से जल्दी लौटने के बाद rustom को सिंधिया की अलमारी में विक्रम के प्रेम पत्र मिलते हैं। वो उसे खोजने की कोशिश में rustom दोनों को साथ देख लेता है और वो घर लौट आता है और सिंधिया के लौटने का इंतजार करता है और फिर प्रेम पत्रों के साथ उसका सामना करता है, लेकिन सिंधिया के समझाने से पहले ही वो वहाँ से चला जाता है। इसके बाद rustom नौसेना के जहाज के शस्त्रागार से खुद के लिए एक पिस्तौल लेता है और रक्षा मुख्यालय नई दिल्ली रक्षा सचिव के जी बख्शी को एक ट्रंक कॉल करता है। बाद में वो विक्रम को पहले उसके कार्यालय में और फिर उसके घर पर खोजता है। रुस्तम के विक्रम के बेडरूम में प्रवेश करने के बाद नौकर तीन गोलियाँ की आवाज़ सुनता है और कमरे में भागता है, ये देखने के लिए कि विक्रम की छाती पर तीन गोलियाँ लगी हैं और रुस्तम हाथ में पिस्तौल लेकर चला आ रहा है। रुस्तम तुरंत पुलिस के सामने आत्मसमर्पण कर देता है और वरिष्ठ निरीक्षक विसेंट लोम्बो जाँच शुरू करते हैं। विक्रम की बहन प्रीति मखीजा सरकारी वकील लक्ष्मण खंगानी से रुस्तम को कड़ी से कड़ी सजा दिलाने के लिए मिलती हैं। रुस्तम किसी भी मदद लेने के लिए इनकार कर देता है और अपने दम पर केस लड़ने का फैसला करता है और पुलिस हिरासत को तहरीर देता है कि रुस्तम के वरिष्ठ नौसेना अधिकारी रियर एडमिरल प्रशांत कामत दो गुंडों को दस्तावेजों के एक सेट की खोज के लिए उसके घर भेजते हैं, लेकिन वे कुछ भी खोजने में विफल रहते हैं। डरी हुई सिंधिया रुस्तम को सूचित करने के लिए जेल जाती है, जो अंत में सिंधिया से मिलता है और उसकी कहानी सुनाता है कि कैसे वो अकेली और परेशान थी जब रुस्तम कई महीनों के लिए लंदन चला गया था। प्रीति की मिली भगत से विक्रम ने सिंधिया के अकेलेपन का फ़ायदा उठाया और वो उसके प्यार में पड़ गई। हालाँकि विक्रम की हत्या के दिन सिंधिया ने अपनी शादी की खातिर पहले ही उसे संबंध तोड़ लिया था। रुस्तम के निर्देश पर सिंधिया कामत को आवश्यक दस्तावेजों के बदले में पाँच करोड़ रुपए के लिए ब्लैकमेल करती थी। अदालत की सुनवाई में रुस्तम अप्रत्याशित रूप से न्यायाधीश पटेल के सामने दोषी नहीं होने का अनुरोध करता है, जिसके परिणामस्वरूप नौ सदस्यीय जूरी परीक्षण होता है, जिसमें मुकदमे की समाप्ति पर रुस्तम को जूरी द्वारा दोषी नहीं पाया गया है, क्योंकि उसने आत्मरक्षा में विक्रम को गोली मार दी थी। इस बीच यह पता चला है कि लोबो दिल्ली में था और वो रुस्तम द्वारा किए गए ट्रंक कॉल की रिकॉर्डिंग प्राप्त करने के लिए बख्शी से मिला था। बम्बई में वापस आने पर ट्रैक कॉल बजती है और जिससे लगभग सभी को यकीन हो जाता है कि रुस्तम दोषी नहीं है और वो उनकी राय तय करने के लिए जूरी के लिए अदालती कार्रवाई समाप्त हो जाती है। फैसले के दिन पूर्व संध्या पर रुस्तम ने लोबो को सच बताया और वो उन्नीस सौ अट्ठावन में लंदन में एक विमान वाहक पोत का निरीक्षण करने के लिए कई महीनों तक तैनात रहा, जिससे नौसेना खरीदना चाहती थी। लेकिन निरीक्षण पर रुस्तम ने पाया कि वो वाहक की पतवार जंग खा गई थी और वाहक को भारत में स्थानांतरित करने से पहले इसकी मरम्मत और संशोधन करना आवश्यक होगा। विक्रम भारत द्वारा खरीदे जाने वाले विमान वाहक पोत के लिए पैरवी कर रहा था और उसने कामत के साथ उसे यह कहने के लिए रिश्वत देने का प्रयास किया कि वो वाहक समुद्र में चलने योग्य है। जब रुस्तम ने लंदन में बख्शी को सूचित करने का प्रयास किया तो बख्शी ने उसे रिश्वत देने और वाहक को भारत लाने का भी प्रयास किया था। विक्रम ने उसे मारने की कोशिश की और रुस्तम ने गुस्से में उसे थप्पड़ मार दिया, यह मानते हुए कि उसने अपनी वर्दी की ताकत दिखाई है। विक्रम ने रुस्तम को अपनी पैसों की ताकत दिखाने और उससे बदला लेने के लिए सिंधिया को डेट किया था, लेकिन वास्तव में उसे कभी पसंद नहीं आया। रुस्तम विक्रम के प्रतिशोध के क्रोधित होकर नौसैनिक जहाज़ के शस्त्रागार से एक पिस्तौल ले गया। फिर बख्शी को यह कहते हुए बुलाया कि वह विक्रम को बख्शने वाला नहीं है और उसके पास नौसेना के लिए वाहक की अयोग्यता को उजागर करने वाले कागजात हैं। रुस्तम फिर विक्रम के घर गया और उसे गोली मार दी। इसके बाद बख्शी ने कामत को दस्तावेज़ लाने के लिए भेज दिया, जो रुस्तम ने कहा कि उसके पास है और लोबो द्वारा ट्रंक कॉल की रिकॉर्डिंग के कहने पर उसे अपने भ्रष्टाचार को छिपाने के लिए आधी रिकॉर्डिंग दे दी है। रुस्तम का कहना है कि उन्होंने विमान वाहक पोत के बारे में कुछ भी नहीं बताया ताकि नौसेना की छवि खराब ना हो सके। रुस्तम तब खुलासा करता है कि वास्तव में उसके पास वाहक के क्षेत्रग्रस्त होने के प्रमाण से संबंधित कोई दस्तावेज़ नहीं थे। अगले दिन न्यायाधीश और जूरी द्वारा रुस्तम को निर्दोष घोषित किया जाता है। रुस्तम और सिंधिया सिर ऊँचा करके कोर्ट से बाहर निकलते हैं और टेप आधा करने के लिए रुस्तम को बख्शी उच्च स्तर पर सौदे में शामिल हैं। से मिले बख्शी के सभी कमीशन के पैसे मिलने के बाद फ़िल्म रुस्तम और सिंधिया दंपति के साथ छुट्टी पर समाप्त होती है। रुस्तम को खरीद का परीक्षण स्थानीय समाचार पत्र में पढ़ने के बाद पता चलता है कि वो वाहक भारत में एक मज़बूत स्थिति में आ रहा है, जैसा कि उसने चाहा था। तो फ्रेंड्स, आइए जानते हैं कि इस फ़िल्म में किसने कौन सा रोल निभाया है तो उनके बारे में। तो कमांडर रुस्तम रूसी पावरी के रूप में अक्षय कुमार जी हैं और सिंधिया पावरी रुस्तम की पत्नी के रूप में इलियाना डिक्रूज हैं और विक्रम मखीजा के रूप में अर्जन बाजवा हैं और Isha Gupta हैं और पवन मल्होत्रा वरिष्ठ निरीक्षक विसेंट लोम्बो के रूप में हैं। उषा नाथकर्णी जमुना बाई के रूप में रुस्तम की नौकरानी हैं। लोक अभियोजक लक्ष्मण खंगनी प्रीति के वकील के रूप में हैं। कुमुद मिश्रा एरिक बिलमोरिया के रूप में हैं और जज पटेल के रूप में अनंग देसाई हैं। Parmeet Sethi air admiral Prashant Kamat flag के रूप में हैं और कैप्टन सीपी चेरियन के रूप में इंद्रनील भट्टाचार्य हैं। कमलजीत सिंह हैं, हेड कांस्टेबल तुकाराम यादव के रूप में ब्रजेंद्र काला हैं, लेफ्टिनेंट के रूप में गिरीश सहदेव हैं, सेनापति कमल पुजारी के रूप में और सब इंस्पेक्टर उमाकांत पाटिल के रूप में अभय कुलकर्णी हैं और वरुण वर्मा के रूप में है। सममानिका सिंह रोजी कास्ट के रूप में विक्रम के कार्यालय की श्री दीपक घीवाला भाना भाई वारली के रूप में विक्रम के घर की मदद की है और चंदू के रूप में इश्तियाक खान हैं, झगड्डू के रूप में नमन जैन हैं, सुभाष चक्रवर्ती एक होटल वेटर रंजीत दास के रूप में हैं, विपुल के राहुल कप्तान के रूप में हैं, सुरेश सिप्पी मुख्य साहब के रूप में हैं, दामोदर के रूप में राजेश एस खत्री हैं और समीर शाह हैं, हरीश खत्री हैं, होमी वाडिया एडवोकेट होरराब खंडवाला के रूप में हैं, जमशेद जी जीजा भाई के रूप में मोहित सत्यानंद हैं और टिकट ब्लैकमेलर के रूप में रंजन राज हैं, Ramakant Verma in East India jury के रूप में हैं। तो रुस्तम प्रोडक्शन को अप्रैल 2016 में केंट के रोमांटिक मोटाज के लिए फिल्माया गया था, जहां rustom akshykumar और Scindia Ileana D Cruz Aylesford Cadbury Maidstone Leeds Castle Dover front और साउथ में द चेकर्स इन सब सहित इंग्लैंड का दौरा करते हैं। फोरलैंड लाइट हाउस ऐतिहासिक डॉकयार्ड चैथम में नौसैनिक बंदरगाह और जहाज के भी दृश्य हैं। कुमार और ट्विंकल खन्ना को एक नौसेना अधिकारी की भूमिका निभाने के लिए कुमार द्वारा पहनी गई पोशाक की नीलामी के लिए कानूनी नोटिस भेजा गया था। उस पर सशस्त्र बलों की भावनाओं के साथ खिलवाड़ करने का आरोप लगाया गया था। फ्रेंड्स, आइए जानते हैं इस फिल्म के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में। तो भारत में इसका बॉक्स ऑफिस कलेक्शन इस फिल्म ने को 12 अगस्त 2016 का पूरे भारत में 217 स्क्रीनों पर मोहनजोदड़ो के साथ रिलीज हुई थी। rustom ने पहले दिन लगभग 14.11 करोड़ की कमाई की। तो फिल्म ने दूसरी शुरुआती सप्ताह में 50 करोड़ और भारत में अपने पहले सप्ताह में 90.9 करोड़ की कमाई की थी। अगर अंतर्राष्ट्रीय प्रदर्शन की बात करें तो फिल्म ने अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी अच्छा प्रदर्शन किया है। अपनी शुरुआती सप्ताह में लगभग तीन मिलियन की कमाई की थी। तो इस फिल्म का स्कोर सुरिंदर सोढ़ी द्वारा रचित है। rustom में दिखाए गए सभी गीतों को मनोज मुंतशिर द्वारा लिखे गए गीतों के साथ आरको, राघव सच्चर, अंकित तिवारी और जीत गांगुली द्वारा संगीतबद्ध किया गया था। फिल्म के साउंड ट्रैक एल्बम का पहला गाना तेरे संग यारा आतिफ असलम द्वारा गाया गया था और आरको द्वारा रचित है, जिसे 6 जुलाई 2016 को जारी किया गया था। और इस फिल्म का दूसरा साउंड ट्रैक rustom वही शीर्षक से 13 जुलाई को जारी किया गया था, जिसे 2016 में सभी गीत मनोज मुंतशिर द्वारा लिखे गए और पूर्ण संगीत एल्बम 14 जुलाई 2016 को जारी किया गया था, जिसे 29 अक्टूबर 2019 को जी म्यूजिक कंपनी के आधिकारिक यूट्यूब चैनल पर अरिजीत सिंह के गायन के साथ ढल जौन में गीत का एक नया संस्करण भी जारी किया गया था, जिसे सभी गीत मनोज मुंतशिर द्वारा लिखे गए थे। rustom film में कुल 11 गाने हैं जो इस प्रकार हैं। नंबर एक, तेरे संग यारा, इसको गाया है आतिफ असलम ने। नंबर दो, रुस्तम वाही, इसको गाया है सुकृति कक्कर ने। नंबर तीन, ताई है, इसको गाया अंकित तिवारी जी ने। नंबर चार, देखा है हजारों दफ़ा, इसको गाया है अरिजीत सिंह और पलक मुच्छल जी ने। नंबर पाँच, ढल जौन में, इसको गाया है जुबिन नौटियाल ने। नंबर छः, जब तुम होते हो, इसको गाया श्रेयस घोषाल ने और अंकित तिवारी जी ने। नंबर सात, रुस्तम वही थी, इसको गाया है राघव सच्चर ने। नंबर आठ, रुस्तम वाही मराठी, इसको जसराज जोशी जी ने गाया है। नंबर नौ, रुस्तम वाही, इसको गाया है जसराज जोशी जी ने। नंबर दस, तेरे बिना यार, इसको गाया है जसराज जी ने। नंबर ग्यारह, ढल जौन में, इसको गाया है अरिजीत सिंह और आकांक्षा शर्मा ने। rustom film में Akshay Kumar जी के द्वारा निभाया गया रोल नौसेना अधिकारी का बहुत ही अच्छा रहा और उस रोल को देखकर दर्शकों को काफ़ी अच्छाई महसूस हुई और दर्शकों ने काफ़ी उनकी सराहना भी की है। तो आइए जानते हैं Akshay Kumar जी के बारे में। तो इनका जन्म 9 सितंबर उन्नीस सौ सड़सठ को पेशेवर रूप से Akshay Kumar के रूप में जाने जाते थे। वह एक भारतीय मूल के कनाडाई अभिनेता और फिल्म निर्माता हैं जो भारत में काम करते हैं और हिंदी सिनेमा में अभिनय के 30 से अधिक वर्षों में Akshay Kumar ने 100 से अधिक फिल्मों में अभिनय किया है और वो कई पुरस्कार जीत चुके हैं, जिनमें से दो राष्ट्रीय फिल्म फेयर पुरस्कार और दो फिल्म फेयर पुरस्कार शामिल हैं। उन्हें भारत सरकार से भारत का चौथा सर्वोच्च नागरिक सम्मान पद्मश्री प्राप्त हुआ है, जिसे 2009 में Akshay Kumar भारतीय सिनेमा के सबसे सफल अभिनेताओं में से एक हैं। फोर्ब्स ने 2015 और 2020 तक Akshay Kumar को दुनिया से सबसे ज़्यादा कमाई करने वाले हस्तियों और सबसे ज़्यादा कमाई करने वाले अभिनेताओं की सूची में शामिल किया गया है, जिन्हें 2019 और 2020 के बीच वो दोनों सूचियों में एकमात्र भारतीय थे। इनका जन्म राजीव हरिओम भाटिया जी का जन्म 9 सितंबर उन्नीस सौ सड़सठ को अमृतसर, पंजाब, भारत में हुआ था। इनकी राष्ट्रीयता 2011 तक भारतीय छोड़ दिया, उसके बाद कनाडा के थे। इन्होंने alma mater Guru Nanak Khalsa college of arts science and commerce. इनका व्यवसाय अभिनेता और फिल्म निर्माता और टेलीविज़न व्यक्तित्व हैं। इन्होंने अपने करियर की शुरुआत उन्नीस सौ इक्यानवे से वर्तमान तक। इनकी पत्नी है ट्विंकल खन्ना। Akshay Kumar ने उन्नीस सौ इक्यानवे में सौगंध के साथ अपना करियर शुरू किया और एक साल बाद एक्शन थ्रिलर खिलाड़ी के साथ उन्हें पहली व्यावसायिक सफलता मिली। फिल्म ने उन्हें 1990 के दशक में एक एक्शन स्टार के रूप में स्थापित किया और मोहरा उन्नीस और जानवर उन्नीस सौ निन्यानवे में जैसी एक्शन फ़िल्मों के अलावा खिलाड़ी फ़िल्म श्रृंखला में कई फ़िल्मों का नेतृत्व किया था। हालाँकि ये दिल्लगी उन्नीस सौ चौरानवे में रोमांस के साथ उनके शुरुआती प्रयास को सकारात्मक रूप से प्राप्त किया गया था। ये अगले दशक में था कि अक्षय कुमार ने अपनी भूमिकाओं की सीमा का विस्तार किया है। उन्होंने रोमांटिक फ़िल्में धड़कन 2000, अंदाज 2003, नमस्ते लंदन के लिए पहचान हासिल की, जिसे 2007 और जबकि उनके करियर में व्यावसायिक रूप से उतार चढ़ाव आया था। उनकी मुख्य धारा की सफलता 2007 में लगातार चार बॉक्स ऑफ़िस हिट फ़िल्मों के साथ बढ़ी। ये 2009 और 2011 के बीच गिरावट की एक छोटी अवधि तक लगातार थे, जिसके बाद उन्होंने राउडी राठौर 2012 और हॉलीडे 2014 सहित कई फ़िल्मों के साथ अपनी स्थितियों को मज़बूत किया था। इसके अलावा इस समय के आसपास उनकी कई फ़िल्मों की आलोचनात्मक प्रतिक्रियाओं में सुधार हुआ है, जिसे स्पेशल 26 2013, बेबी 2015 और एयरलिफ्ट 2016 में उनके काम को सराहा गया है और उन्होंने क्राइम थ्रिलर rustom 2016 के लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का राष्ट्रीय फिल्मफेयर पुरस्कार जीता। उन्होंने अपनी स्वयं निर्मित सामाजिक फ़िल्मों टॉयलेट एक प्रेम कथा के लिए और नोटिस अर्जित किया था, जिसे 2017 और पैडमैन 2018 के साथ युद्ध फ़िल्म केसरी 2019 और 2019 में mission Mangal Housefull four good news और 2021 की एक्शन फ़िल्म सूर्यवंशी के साथ बॉक्स ऑफ़िस पर रिकॉर्ड बनाए थे। अक्षय कुमार ने अभिनय के अलावा एक रंट अभिनेता के रूप में भी काम किया है, जिसे 2008 में उन्होंने फियर फैक्टर खतरों के खिलाड़ी की मेजबानी की शुरुआत की और चार सत्रों की मेजबानी की। उन्होंने 2014 में TV reality show dare to dance भी लॉन्च किया और उनके ऑफ़ स्क्रीन काम में विश्व कबड्डी लीग में टीम खुलासा वॉरियर्स का स्वामित्व हासिल है। अभिनेता ने देश में महिला सुरक्षा के लिए मार्शल आर्ट प्रशिक्षण स्कूल भी स्थापित किए थे। 2011 में कनाडाई संघीय चुनाव के दौरान या बाद में कंजर्वेटिव सरकार ने अक्षय कुमार को कनाडा की नागरिकता प्रदान की और एक अल्पज्ञात कानून को लागू करके, जिसने कनाडा के अप्रवासियों के लिए एक सामान्य निवास आवश्यकता को दरकिनार करने की अनुमति दी। कंजर्वेटिव पार्टी में एक पूर्व मंत्री टोनी क्लेमेंट के अनुसार कुमार द्वारा कनाडा भारतीय संबंधों को आगे बढ़ाने के लिए उपयोग करने के लिए स्टार पावर और कनाडा के व्यापार संबंधों के लिए वाणिज्य संबंधों की पेशकश के बदले में नागरिकता प्रदान की गई थी। फ़िल्म क्षेत्र पर्यटन क्षेत्र में rustom film को डायरेक्ट किया है टीनू सुरेश देसाई जी ने। तो टीनू सुरेश देसाई जी एक भारतीय फ़िल्म निर्देशक हैं, जिन्होंने 2016 की हॉरर फ़िल्म 1920 में लंदन से बॉलीवुड में अपनी शुरुआत की, जिसमें से उन्होंने समरन जोशी और मीरा चोपड़ा ने अभिनय किया था, जो 2016 के लिए उनकी अगली रिलीज़ थी। अक्षय कुमार स्टार rustom कथित तौर पर के एम नानावती बनाम महाराष्ट्र राज्य के उन्नीस सौ उनसठ के अदालती मामले पर आधारित है। इस फिल्म में इलियाना डिक्रूज, अर्जन बाजवा और ईशा गुप्ता भी प्रमुख भूमिकाओं में हैं। टीनू देसाई जी का जन्म भारत में हुआ था। इनकी राष्ट्रीयता भारतीय है। इनका व्यवसाय फिल्म निर्देशक हैं। rustom film में इलियाना डिक्रूज ने अपने रोल को बखूबी प्ले किया, जो कि अक्षय कुमार की पत्नी के रूप में प्ले किया था। उनके द्वारा निभाया गया रोल दर्शकों को काफ़ी पसंद आया था। तो इलियाना डिक्रूज का जन्म 1 नवंबर उन्नीस सौ सत्तासी को हुआ था, जो एक भारतीय मूल की पुर्तगाली अभिनेत्री और मॉडल हैं, जो मुख्य रूप से तेलुगु और तमिल और हिंदी भाषाओं की फिल्मों में दिखाई देती हैं। डिक्रूज का जन्म मुंबई में हुआ था और उन्होंने अपने अधिकांश बचपन गोवा में बिताया। डिक्रूज ने 2006 में तेलुगु भाषा की फिल्म देवदासु के साथ अपनी शुरुआत की, जो एक व्यावसायिक सफलता थी। उन्होंने फिल्म फेयर अवार्ड साउथ और फिल्म फेयर अवार्ड सहित कई पुरस्कार शामिल हैं। इनका व्यवसाय अभिनेत्री हैं। इन्होंने अपने करियर की शुरुआत 2006 से की, जो पोकिरी 2006, राखी 2006, मुन्ना 2007 और जलसा 2008, किक 2009 और जुलाली 2012 सहित कई सफल फिल्मों के साथ डी क्रूज ने तेलुगु सिनेमा में एक अग्रणी अभिनेत्री के रूप में खुद को स्थापित किया है। उन्होंने केडी 2006 के साथ तमिल सिनेमा में अपनी शुरुआत की और व्यावसायिक रूप से सफल शंकर की ननाबन 2012 में अभिनय किया। डी क्रूज ने 2012 में अनुराग बसु की कॉमेडी ड्रामा बर्फी के साथ हिंदी सिनेमा में विस्तार किया, जिसके लिए उन्होंने सर्वश्रेष्ठ महिला पदार्पण के लिए फिल्मफेयर पुरस्कार जीता और मैं तेरा हीरो 2004, rustom 2016 और रेड 2018 में प्रमुख महिला की भूमिका निभाई थी। तो आइए जानते हैं इलियाना डिक्रूज के जीवन परिचय के बारे में। तो डिक्रूज का जन्म 1 नवंबर उन्नीस सौ सत्तासी को महिम मुंबई में एक कैथोलिक पिता और मुस्लिम मां के यहाँ हुआ था। जब वो 10 साल की थी तब उनका परिवार पारा गोवा चला गया था। उनका पहला पोर्टफोलियो जनवरी 2003 में बनाया गया था, जिसे डिक्रूज ने इसे आपदा कहा और इसके बाद फोटोशूट और रैप शो के अगले वर्ष एक दूसरे पोर्टफोलियो का नेतृत्व किया था, जिसमें इलेक्ट्रिकस, इमामी ट्रैक और फेयर एंड लवली से उसके विज्ञापन उतरे। उत्तरार्ध विशेष रूप से जिसे राकेश रोशन द्वारा निर्देशित किया गया था, उसे एक्सपोजर दिया गया और फीचर फिल्मों में अभिनय के लिए कई प्रस्ताव लिए थे, जिसे डिक्रूज ने 2014 में पुर्तगाली राष्ट्रीयता हासिल कर ली थी और वह वर्ब के साथ एक साक्षात्कार में उसने कहा कि पुर्तगाल उसके वंश का एक हिस्सा था। वो ऑस्ट्रेलियाई फोटोग्राफर एंड्रयू नीबोन के साथ रिश्ते में थी। ये अफवाह थी कि वह पहले ही शादी कर चुके थे, जिसे 28 अगस्त 2019 को भारतीय मीडिया ने इस खबर को प्रसारित किया कि युगल का संबंध टूट गया है।
जिन्होंने 2005 में डिक्रूज को निर्देशक तेजा द्वारा ऑडियंस के लिए बुलाया गया था, लेकिन परियोजना रद्द कर दी गई थी। उन्होंने वाई बी एस चौधरी द्वारा निर्देशित तेलुगु भाषा की रोमांस फ़िल्म देवासु से 2006 में पिक्चर फ़िल्म की शुरुआत की, जिस फ़िल्म का काम शुरू करने से पहले उन्होंने अरुणा बिच्छू के साथ अभिनय की कक्षाएँ ली। वो याद करती हैं कि फिल्मांकन के दौरान उन्होंने दबाव महसूस किया, लगभग रोई और आगे नहीं जाना चाहती, लेकिन उनकी माँ द्वारा उन्हें प्रोत्साहित करने के बाद आगे बढ़ी। उन्हें जीवन भर का व्याख्यान सुबह तीन बजे दिया। इडली की एक समीक्षा में कहा गया है कि उसने छेनी हुई विशेषताएँ हुई और मरने के लिए एक आंकड़ा है। वर्ष की पहली व्यावसायिक रूप से सफल तेलुगु फ़िल्म बन गई थी। अंततः लगभग 140 मिलियन की कमाई की, जबकि डी क्रूज ने सर्वश्रेष्ठ महिला नवोदित के लिए फिल्म फेयर पुरस्कार अर्जित किया था। वो अगली बार गैंगस्टर फ़िल्म पोकरी में दिखाई दी थी, जिसमें उसने एक रेबिक्स शिक्षक की भूमिका निभाई थी, जिसे एक भ्रष्ट पुलिस अधिकारी द्वारा परेशान किया जाता है। फ़िल्म एक उच्च स्तरीय सफलता थी, जो उस समय सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली तेलुगु फ़िल्म के रूप में उभरी थी। उन्होंने केडी 2006 में तमिल भाषा की फ़िल्म की शुरुआत की। हालाँकि फ़िल्म ने बॉक्स ऑफ़िस पर इतना अच्छा प्रदर्शन नहीं किया। डी क्रूज उन्हें दी जाने वाली सभी फ़िल्मों को स्वीकार करने में बहुत व्यस्त रही। उनकी तेलुगु फ़िल्म खतरनाक 2006 जिसमें से उन्होंने रवि तेजा के साथ अभिनय किया और अपेक्षा की अनुरूप प्रदर्शन नहीं किया, जिसका श्रेय उनके ग्लैमरस रूप से दिया गया था, जो दर्शकों को पसंद नहीं आ रहा है। राखी 2006 और मुन्ना जैसी उनकी रिलीज़ के बाद उन्होंने अपने करियर में एक सफलता का अनुभव किया। 2007 में आलोचनात्मक और आर्थिक रूप से सफल साबित हुई थी। तेलुगु सिनेमा में सफलता और स्थापना। इन्होंने 2007 से 2011 तक डी क्रूज 2007 की फ़िल्म आटा में दिखाई दी थी, जिसे एक विरोधी प्रदर्शन का नेतृत्व करते हुए और अपने अपराधों के लिए सजा की मांग करते हुए गृह मंत्री के कुटिल बेटे, जिसके द्वारा उसे निशाना बनाया जा रहा था, उसे भगाने वाली एक कॉलेज छात्रा सत्या के रूप में उसके प्रदर्शन के लिए उसे अनुकूल समीक्षाएँ मिली हैं, जिसे 2008 में उन्होंने त्रिविक्रम श्रीनिवास द्वारा निर्देशित एक्शन फ़िल्म जलसा में महिला प्रधान की भूमिका निभाई। डी क्रूज को मोटे तौर पर सकारात्मक टिप्पणी मिली, जिसमें आलोचकों ने कहा कि वह सुंदर, बेहद शांत और पूरी फ़िल्म में हर बिट ठाठ और तेजस्वी दिख रही थी। जलसा के लिए पाँच पुरस्कारों में से एक हैं और साउथ स्कोप स्टाइल अवार्ड्स, जिसके अलावा छप्पनवें फिल्मफेयर अवार्ड साउथ में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री के लिए फिल्मफेयर पुरस्कार के लिए नामांकित प्राप्त किया था। उन्होंने 2009 में उनकी पहली रिलीज़, जिसका शीर्षक किक था, को भी बॉक्स ऑफिस पर सफल घोषित किया गया था। उस वर्ष सबसे अधिक कमाई करने वाली फिल्मों में से एक बन गई थी। उस वर्ष बाद उन्होंने रेचिपो और वाई बी एस चौधरी की सलीम फिल्मों में अभिनय किया था। दोनों ने बॉक्स ऑफिस पर खराब प्रदर्शन किया। डी क्रूज की 2011 में दो रिलीज हुई। उस वर्ष उनकी पहली फिल्म शक्ति थी, जिसमें उन्होंने मुख्य महिला की भूमिका निभाई थी। उन्होंने फिल्म के प्रचार के हिस्से के रूप में जूनियर एनटीआर के साथ इस फिल्म के ऑडियो रिलीज समारोह के लिए एक मंच प्रदर्शन किया था। सामाजिक फंतासी फिल्म 250 अरब में बनी अब तक की सबसे महंगी तेलुगु फिल्म है। उनकी अगली रिलीज नेनू ना राक्षसी थी, जिसने पुरी जगन्नाथ के साथ उनके दूसरे सहयोग को चिन्हित किया था। हालांकि फिल्म असफल रही, लेकिन समीक्षकों द्वारा उनके प्रदर्शन को सकारात्मक रूप से सराहा गया। एक इंटेलिजेंस समीक्षक ने उन्हें फिल्म में सुखद आश्चर्य के रूप में वर्णित किया है, क्योंकि वो रोई और मुस्कुराई गम दिखी थी, सहानुभूति को पकड़ा और ऐसे चेहरे बनाए जो दृश्यों के लिए उपयुक्त थे। जबकि सिनेमाई घरों में समीक्षकों से कहा कि फिल्म में एक उज्जवल स्थान था। इलियाना वो आश्चर्यजनक दिखती हैं और नायक के लिए एक निपुण वरिष्ठ की तरह भी हैं। वो अपनी हाल की असफलताओं के बावजूद डी क्रूज दक्षिण भारत में सबसे अधिक वेतन पाने वाली अभिनेत्रियों में से एक बन गई थी। बॉलीवुड की शुरुआत और सफलता 2012 से 2017 तक इन्होंने 2012 की शुरुआत में इन्होंने एस शंकर द्वारा निर्देशित तमिल फिल्म नानबन में अभिनय किया था, जो 2009 की हिंदी फिल्म थ्री इडियट्स की रीमेक थी। फिल्म ने प्रदर्शन की प्रशंसा करते हुए आलोचकों से उच्च सकारात्मक समीक्षाएं प्राप्त की हैं और ये अपने पहले सप्ताह में बॉक्स ऑफिस पर 400 मिलियन यूएस 5.0 मिलियन की कमाई के साथ एक बड़ी वित्तीय सफलता बन गई थी। उनकी अगली रिलीज अगली एक्शन कॉमेडी जुलाई थी, जिसे त्रिविक्रम श्रीनिवासन ने लिखा और निर्देशित किया था। डी क्रूज को अल्लू अर्जुन से सकारात्मक रूप से मधु के रूप में चित्रित किया गया था। फिल्म सकारात्मक समीक्षा के साथ खुली और 2012 में तीसरी बार सबसे बड़ी हिट और तेलुगु में सबसे बड़ी हिट बन गई थी। उसके बाद उन्होंने पुरी जगन्नाथ की कॉमेडी देवुडु चेसिना मानुसुलु में अभिनय किया। इस फिल्म में उन्होंने एक टैक्सी ड्राइवर की भूमिका निभाई थी, जो फिल्म को मिश्रित समीक्षाएं मिली और अंत में बॉक्स ऑफिस पर इसका प्रदर्शन कम रहा था। डी क्रूज ने अनुराग बसु की बर्फी के साथ अपना हिंदी डेब्यू किया। अब कथावाचक की भूमिका निभाने के अलावा उन्होंने श्रुति घोष के चरित्र को चित्रित किया, जो एक ऐसी लड़की थी जो भौतिक सुख सुविधाओं के लिए अपना सच्चा प्यार छोड़ देती है। जिस फिल्म को 14 सितंबर 2012 को रिलीज किया गया था और समीक्षकों से अत्यधिक सकारात्मक समीक्षकों के साथ 1.75 मिलियन यूएस 22 मिलियन की कमाई करते हुए ये एक प्रमुख व्यावसायिक सफलता थी। डी क्रूज के प्रदर्शन की अच्छी तरह से सराहना की गई थी, जिससे उन्होंने फिल्म फेयर सर्वश्रेष्ठ महिला पदार्पण पुरस्कार मिला था। साथ ही सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेत्री के लिए फिल्म फेयर पुरस्कार के लिए नामांकित भी मिला था। फिल्म फेयर से रचित गुप्ताने ने कहा है कि इलियाना की पहली फ़िल्म है, लेकिन उनका शानदार प्रदर्शन सिर्फ़ एक वसीयतनामा में तेलुगु दर्शक और सुपरस्टार क्यों मानते हैं, क्योंकि निश्चित रूप से वे भी मदद करते हैं। वो बर्फ़ी में सबसे अधिक आकर्षक हैं और दार्जिलिंग की सुंदर पहाड़ियों को भी चमकाती हैं। राजीव मसंद ने कहा है कि इलियाना ने अपनी पहली हिंदी फ़िल्म में एक स्थायी छाप छोड़ी, जो उन सुंदर अभिव्यंजक आँखों के माध्यम से प्यार और दर्द दोनों को व्यक्त करती हैं। फ़िल्म को Busan international film festival, Marrakech international film festival में प्रदर्शित किया गया था और इसे पचासवें अकादमी पुरस्कारों के लिए ऑस्कर में भारत और आधिकारिक प्रविष्टि के रूप में चुना गया था। वो अगली बार Rajkumar Santoshi action comedy film Phata poster Nikla hero में शाहिद कपूर के साथ दिखाई दी थी। मिश्रित समीक्षाओं के साथ 20 सितंबर 2013 को रिलीज़ हुई फ़िल्म और फ़िल्म को अंततः बॉक्स ऑफ़िस पर खराब ग्रासर घोषित किया गया था। हालाँकि डी क्रूज को उनके प्रदर्शन के लिए मिश्रित समीक्षाएँ मिली। The time of India ने कहा है कि उनकी भावनाओं के साथ अच्छी थी, लेकिन अभी तक कॉमेडी में इतनी अच्छी नहीं है। अप्रैल 2014 में उसने मेंस वर्ल्ड पत्रिका के लिए एक फ़ोटो शूट किया था, जिसे 2014 की उनकी पहली रिलीज़ आने वाली रोमांटिक एक्शन कॉमेडी फ़िल्म मैं तेरा हीरो थी, जो तेलुगु फ़िल्म कदीरिगा की रीमेक थी, जिसके द्वारा निर्मित किया गया था और बालाजी मोशन पिक्चर और डेविड धवन द्वारा निर्देशित वरुण धवन और नरगिस फखरी के साथ उन्होंने सुनैना गोराडिया की भूमिका निभाई। फ़िल्म को समीक्षकों से मिश्रित समीक्षाएँ मिली हैं, हालाँकि ये फ़िल्म बॉक्स ऑफ़िस पर सफल रही। इसके बाद वह सैफ अली खान की पहली प्रोडक्शन हैप्पी एंडिंग में नज़र आई थी, जहाँ उन्होंने सैफ अली खान, गोविंदा और कलवी कोचलिन के साथ मुख्य भूमिकाएँ निभाई हैं, जो 21 सितंबर से लेकर 21 नवंबर 2014 को रिलीज़ हुई थी। इसे फ़िल्म को नकारात्मक समीक्षा मिली और बॉक्स ऑफ़िस पर खराब प्रदर्शन किया था। एक विश्राम लेने के बाद फरवरी 2016 में उन्होंने अक्षय कुमार को रुस्तम शुरू की, जो रुस्तम 2016 में रिलीज़ हुई। यह फ़िल्म 2016 की सबसे अधिक कमाई करने वाली भारतीय फ़िल्मों में से एक के रूप में उभरी थी, जिसने बॉक्स ऑफ़िस पर टू मिलियन से अधिक की कमाई की। इलियाना को सिंधिया पावरी के रूप में उनके प्रदर्शन के लिए सराहा गया था, जिसने उन्हें कई पुरस्कार नामांकन भी मिले थे। उन्होंने 2017 में अर्जुन कपूर और अनिल कपूर के साथ अभिनीत उनकी मुबारका और अजय देवगन के साथ अभिनय करने वाली बादशाहो दोनों ही बॉक्स ऑफ़िस पर दर्शकों को खोजने में असफल रही थी। हालिया काम 2018 में वर्तमान में डी क्रूज को 2018 रेड की पहली रिलीज़ सकारात्मक, आलोचनात्मक और व्यावसायिक प्रतिक्रिया के लिए खुली। ये छः साल के अंतराल के बाद उन्होंने अपने अक्सर सह कलाकार रवि तेजा के साथ अभिनीत एक तेलुगु फ़िल्म अमर अकबर एंथोनी साइन की। अच्छी उम्मीदों के बीच रिलीज़ हुई फ़िल्म ने सकारात्मक से लेकर नकारात्मक समीक्षाओं के साथ शुरुआत की और बॉक्स ऑफ़िस पर असफल रही थी, जिसे 2019 में वो अनीस बजमी की एक कॉमेडी फ़िल्म पागलपंथी में दिखाई दी थी। वो स्टार ब्रोकर हर्षद मेहता के जीवन पर अभिषेक बच्चन के साथ कोविड उन्नीस विलंबित फ़िल्म द बिग बुल एक जीवनी अपराध फ़िल्म में दिखाई दे रही हैं। उन्होंने अनफेयर एंड लवली का फिल्मांकन पूरा कर लिया है। ये बलविंदर सिंह और जंजुआ द्वारा निर्देशित और सोनी पिक्चर्स फ़िल्म द्वारा इंडिया द्वारा निर्मित एक आगामी भारतीय हिंदी भाषा की सामाजिक कॉमेडी फ़िल्म है। इस फ़िल्म में रणदीप हुड्डा और इलियाना डिक्रूज मुख्य भूमिकाओं में हैं। ये फ़िल्म गौरी त्वचा के प्रति भारत के जुनून को तलाशने वाली दोनों फ़िल्में हैं, जो 2021 में रिलीज़ होने वाली हैं। rustom film में ईशा गुप्ता ने अपने रोल को बखूबी प्ले किया है। तो ईशा गुप्ता एक भारतीय अभिनेत्री हैं। वो वर्ष 2007 में मिस इंडिया इंटरनेशनल का खिताब अपने नाम कर चुकी हैं। ईशा गुप्ता का जन्म 28 नवंबर उन्नीस सौ पचासी को दिल्ली में हुआ था। उनके पिता एयरफोर्स में सेवानिवृत्त हैं। उनकी माँ एक गृहिणी हैं। उनकी एक बहन है जिसका नाम नेहा है। ईशा ने अपनी शुरुआती पढ़ाई दिल्ली के सचहोल से ही संपन्न की है। उन्होंने मणिपाल इंडस्ट्री ऑफ कम्युनिकेशन से स्नातक की मानक डिग्री प्राप्त की है। उन्होंने अपने करियर में मिस इंडिया इंटरनेशनल का खिताब जीतने के बाद उन्होंने हिंदी सिनेमा में अपनी किस्मत आजमाई। उन्होंने हिंदी सिनेमा में भट्ट कैंप के ज़रिए फ़िल्म जन्नत टू से कदम रखा। इसके बाद वो फ़िल्म राज थ्री में नज़र आई। इस फ़िल्म में उनके अभिनय से आलोचकों द्वारा काफ़ी प्रशंसा की गई थी। महेश भट्ट ने तो उन्हें हिंदुस्तान की एंजेलिना जोली की भी उपाधि दे दी थी। उसके बाद वो अभय देओल संग फ़िल्म चक्रव्यूह में नज़र आई थी। उसके बाद 2014 की सबसे बड़ी फ्लॉप फ़िल्म हम शकल में सैफ अली खान और रितेश देशमुख और राम कपूर के साथ नज़र आई थी। ए नाभी अधिकारी इलियाना डिक्रूज, अर्जन बाजवा और ईशा गुप्ता की मुख्य भूमिकाओं में हैं। यह फ़िल्म के एम नानावती बनाम महाराष्ट्र राज्य अदालत मामले पर आधारित है और एक नौसेना अधिकारी रुस्तम की कहानी सुनाते हैं, जो अपनी पत्नी सिंधिया के साथ एक खुशहाल रिश्ता साझा करते हैं। जल्द ही उसे एक करीबी दोस्त विक्रम के साथ उसके संबंध का पता चलता है और उस पर उसकी हत्या का आरोप लगाया जाता है। तो फ्रेंड्स, इस फ़िल्म को निर्देशित करने वाले हैं टीनू सुरेश देसाई और इस फ़िल्म की कहानी लिखी है विपुल के राहुल ने। तो फ्रेंड्स, ये मूवी आधारित है के एम नानावती पर। तो फ्रेंड्स, इस फ़िल्म को निर्मित करने वाले हैं अरुण भाटिया और नितिन केनी, आकाश चावला, वीरेंद्र अरोड़ा, ईश्वर कपूर, प्रेम अरोड़ा, अर्जुन एन कपूर और इस फ़िल्म को अभिनीत किया है Akshay Kumar, इलियाना डिक्रूज, ईशा गुप्ता, अर्जन बाजवा, पवन मल्होत्रा, कुमुद मिश्रा, उषा नाडकर्णी और इस फ़िल्म का छायांकन किया है संतोष थुदिलियल ने और इस फ़िल्म को संपादित किया है श्री नारायण सिंह ने और इस फ़िल्म में गाने के बोल हैं जीत गांगुली, आरको, राघव सच्चर, अंकित तिवारी के।
बैकग्राउंड स्कोर की रचना की है सुरिंदर सोढ़ी ने। उत्पादन कंपनी है जी स्टूडियोज क्रियार्ज इंटरटेनमेंट के ऑफ़ गुड्स फ़िल्म योजना जी स्टूडियोज द्वारा। तो फ्रेंड्स, इस फ़िल्म को वितरित किया है Panorama studio Zee studio international. तो फ्रेंड्स, इस फ़िल्म को रिलीज़ किया गया था 12 अगस्त 2016 को, देश भारत भाषा हिंदी। अगर हम इस फ़िल्म के बजट की बात करें तो इस फ़िल्म का कुल बजट था पचास पॉइंट अट्ठाईस करोड़ रुपए का। अगर इस फ़िल्म के बॉक्स ऑफ़िस कलेक्शन की बात की जाए तो इस फ़िल्म का कुल बॉक्स ऑफ़िस संग्रह था दो सौ सोलह पॉइंट पैंतीस करोड़। पचास करोड़ यूएस सिक्स पॉइंट थ्री मिलियन के बजट पर बनी फ़िल्म ने फरवरी 2016 में मुख्य फोटोग्राफी शुरू की और भारत में 12 अगस्त 2016 को नाटकीय रूप से रिलीज़ हुई थी। रुस्तम को आमतौर पर फ़िल्म के अभिनय और लेखन के समीक्षकों से सकारात्मक समीक्षाएँ मिली हैं। ये दुनिया भर में बॉक्स ऑफ़िस पर 210 करोड़ यूएस 26 मिलियन से अधिक की कमाई करने वाली बॉक्स ऑफ़िस की सफलता बन गई है और ज़्यादा सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली भारतीय फ़िल्मों में से एक थी। इसे चौंसठवें राष्ट्रीय फ़िल्म फेयर पुरस्कार में Akshay Kumar को नाम मात्र का किरदार निभाने के लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का राष्ट्रीय फ़िल्म फेयर पुरस्कार दिया गया है। तो फ्रेंड्स, बिना देरी किए हुए इस फ़िल्म की कहानी को लेकर हम चलते हैं। तो अधिकारी रुस्तम पावरी ने उन्नीस सौ उनसठ में सिंधिया पावरी से खुशी खुशी शादी कर ली। उनकी शादी तब टूट जाती है जब उसे पता चलता है कि उसका दोस्त विक्रम मखीजा के साथ अफेयर चल रहा है। अपने जहाज़ की तैनाती से जल्दी लौटने के बाद रुस्तम को सिंधिया की अलमारी में विक्रम के प्रेम पत्र मिलते हैं। वो उसे खोजने की कोशिश में रुस्तम दोनों को साथ देख लेता है और वो घर लौट आता है और सिंधिया के लौटने का इंतज़ार करता है और फिर प्रेम पत्रों के साथ उसका सामना करता है, लेकिन सिंधिया के समझाने से पहले ही वो वहाँ से चला जाता है। इसके बाद रुस्तम नौसेना के जहाज़ के शस्त्रागार से खुद के लिए एक पिस्तौल लेता है और रक्षा मुख्यालय नई दिल्ली में रक्षा सचिव के जी बख्शी को एक ट्रंक कॉल करता है। बाद में वो विक्रम को पहले उसके कार्यालय में और फिर उसके घर पर खोजता है। रुस्तम के विक्रम के बेडरूम में प्रवेश करने के बाद नौकर तीन गोलियाँ की आवाज़ सुनता है और कमरे में भागता है, ये देखने के लिए कि विक्रम की छाती पर तीन गोलियाँ लगी हैं और रुस्तम हाथ में पिस्तौल लेकर चला आ रहा है। रुस्तम तुरंत पुलिस के सामने आत्मसमर्पण कर देता है और वरिष्ठ निरीक्षक विसेंट लोम्बो जाँच शुरू करते हैं। विक्रम की बहन प्रीति मखीजा सरकारी वकील लक्ष्मण खंगानी से रुस्तम को कड़ी से कड़ी सजा दिलाने के लिए मिलती हैं। रुस्तम किसी भी मदद लेने के लिए इनकार कर देता है और अपने दम पर केस लड़ने का फैसला करता है और पुलिस हिरासत को तहरीर देता है कि रुस्तम के वरिष्ठ नौसेना अधिकारी रियर एडमिरल प्रशांत कामत दो गुंडों को दस्तावेजों के एक सेट की खोज के लिए उसके घर भेजते हैं, लेकिन वे कुछ भी खोजने में विफल रहते हैं। डरी हुई सिंधिया रुस्तम को सूचित करने के लिए जेल जाती है, जो अंत में सिंधिया से मिलता है और उसकी कहानी सुनाता है कि कैसे वो अकेली और परेशान थी जब रुस्तम कई महीनों के लिए लंदन चला गया था। प्रीति की मिली भगत से विक्रम ने सिंधिया के अकेलेपन का फ़ायदा उठाया और वो उसके प्यार में पड़ गई। हालाँकि विक्रम की हत्या के दिन सिंधिया ने अपनी शादी की खातिर पहले ही उसे संबंध तोड़ लिया था। रुस्तम के निर्देश पर सिंधिया कामत को आवश्यक दस्तावेजों के बदले में पाँच करोड़ रुपए के लिए ब्लैकमेल करती थी। अदालत की सुनवाई में रुस्तम अप्रत्याशित रूप से न्यायाधीश पटेल के सामने दोषी नहीं होने का अनुरोध करता है, जिसके परिणाम स्वरूप नौ सदस्यीय जूरी परीक्षण होता है, जिसमें मुकदमे की समाप्ति पर रुस्तम को जूरी द्वारा दोषी नहीं पाया गया है, क्योंकि उसने आत्मरक्षा में विक्रम को गोली मार दी थी। इस बीच यह पता चला है कि लोबो दिल्ली में था और वो रुस्तम द्वारा किए गए ट्रंक कॉल की रिकॉर्डिंग प्राप्त करने के लिए बख्शी से मिला था। बम्बई में वापस आने पर ट्रैक कॉल बजती है और जिससे लगभग सभी को यकीन हो जाता है कि रुस्तम दोषी नहीं है और वो उनकी राय तय करने के लिए जूरी के लिए अदालती कार्रवाई समाप्त हो जाती है। फैसले के दिन पूर्व संध्या पर रुस्तम ने लोबो को सच बताया और वो उन्नीस सौ अट्ठावन में लंदन में एक विमान वाहक पोत का निरीक्षण करने के लिए कई महीनों तक तैनात रहा, जिससे नौसेना खरीदना चाहती थी। लेकिन निरीक्षण पर रुस्तम ने पाया कि वो वाहक की पतवार जंग खा गई थी और वाहक को भारत में स्थानांतरित करने से पहले इसकी मरम्मत और संशोधन करना आवश्यक होगा। विक्रम भारत द्वारा खरीदे जाने वाले विमान वाहक पोत के लिए पैरवी कर रहा था और उसने कामत के साथ उसे यह कहने के लिए रिश्वत देने का प्रयास किया कि वो वाहक समुद्र में चलने योग्य है। जब रुस्तम ने लंदन।